हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? मैं मिसेस अनु रॉय आप सभी बच्चों का competitioncommunity में स्वागत करती हूँ। आज के लेक्चर वीडियो में जैसे आप बोर्ड में देख पा रहे हैं, हम पढ़ने वाले हैं मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकार व उनकी रचनाएँ। ये वो व्यक्ति हैं जिनके द्वारा आपके द्वारा जितनी भी चीज़ें पढ़ी गई है उनमें सबसे बड़ा योगदान इन्हीं का माना जाता है। जैसे कि काव्य के गुण और काव्य की शक्ति आपने पढ़ी, काव्य की रीति आपने जाना, काव्य के दोष आपने जाना और काव्य की रचना करते समय इन नियमों का पालन करते समय रस अलंकार छंद की परिपूर्णता से जिनके द्वारा पद्य साहित्य की रचना की गई तो पद्य की विधाएँ, उसी प्रकार जिनके द्वारा लेख के माध्यम से विचार प्रस्तुत किया गया तो गद्य की विधाओं की रचना करने वालों को हम रचनाकार कहते हैं। और उनके द्वारा जो रचनाएँ रची जाती है तो किसी भी भाषा के अगर एक लिखित रूप देखकर उसका प्रयोग साहित्य विधाओं के लिए प्रयोग किया जाता है तो साहित्यिक रचनाएँ कहलाने लगती हैं। और उन्हीं साहित्यिक रचनाओं को ध्यान में रखा जाए तो उसको रचनाकार करने वालों को हम साहित्यकार के नाम से भी पुकारते हैं। इस साहित्यकार में वो वर्ग जो केवल पद्यात्मक रचनाओं को करता है उन्हें हम कवि कहते हैं और जो गद्यात्मक रचनाओं की रचना करता है उसे हम लेखक के नाम से पुकारते हैं। कोई व्यक्ति पद्यात्मक रचनाओं को लिखने के बाद पद्य साहित्य की रचना करके अपने आप को बंधी बंधाए रूप में कवि ही कहलाना पसंद करता है, तो कोई ऐसे हैं जो केवल लेख के माध्यम से अपने विचार को लिखते हैं और वो केवल लेखक के नाम से पुकारे जाते हैं। कुछ ऐसे साहित्यकार हैं जिनके द्वारा गद्यात्मक और पद्यात्मक दोनों ही प्रयोग विस्तृत तौर पर किए जाते हैं, इसलिए उन्हें हम एक लेखक और कवि दोनों के नाम से पुकारते हैं। जब उनकी रचना पद्यात्मक हो तो वो उस पाठ के कवि हो जाते हैं और जब उनकी रचना लेख में हो तो उस पाठ्य के लिए वो हमारे लिए लेखक बन जाते हैं। इनके समय की बात की जाए तो कहा जाता है कि जितने भी साहित्यिक रचनाएँ हैं सभी साहित्यिक रचनाओं में संस्कृत साहित्य का विशेष प्रभाव पड़ा है। संस्कृत के जो साहित्याचार्य थे उन्हीं साहित्याचार्यों के द्वारा जो भी नाटक या भी जो पुराण शास्त्र लिखे गए थे, जो वेद लिखे गए थे, उन्हीं से प्रभावित होकर धीरे-धीरे हमारे साहित्य जगत में रचनाकारों का उद्भव हुआ। राजाश्रित कवि थे जिनके द्वारा अपने राजा की स्तुति वंदना के खासियत के साथ-साथ धीरे-धीरे विकास परंपराओं में जैसे-जैसे युग और उसके परिवर्तन की आवश्यकता महसूस हुई, रचनाओं में उसका प्रभाव देखने को मिला। इन्हीं सभी खूबियों को ध्यान में रखते हुए किए गए साहित्यकारों की रचनाओं के माध्यम से जो हिंदी साहित्य है उसको चार काल में बांटा गया था, जिसे आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल और आधुनिक काल के नाम से पुकारा जाता है। वैसे ही साहित्यकारों का भी अपना एक समय होता है। आप सभी को पता है कि जब आधुनिक काल का समय आया तो भारतेंदु युग के समय जितने भी लेखक और कवि थे वो भारतेंदु युगीन कवि हो गए। उन्हीं कवियों का योगदान द्विवेदी युग में देखने को मिलता है, लेकिन द्विवेदी युग में कुछ नवे कवि आ गए और ऐसे नवीन कवियों के माध्यम से वो द्विवेदी युगीन कवि हो गए।
ऐसा कहने का मतलब ये है कि यदि वो द्विवेदी युग के हैं, इसका मतलब ये नहीं है कि छायावादी युग आते ही द्विवेदी युग इन कवियों ने लिखना बंद कर दिया हो। वे भी द्विवेदी युग के साथ साथ छायावादी युग में भी अपना योगदान जो है वो देते रहे। तो कहने का मतलब ये सभी जो हैं युग के आधार पर इन्हें आधुनिक कालीन कवि ही कहा जाएगा। हालाँकि इनके पक्ष भारतेंदु युग, द्विवेदी युग, छायावादी युग में विशेष प्रभावी रहा हो, उस समय की रचनाओं के माध्यम से वो युग में बंद कर रचने वाले रचनाकार क्यों न रहे हो, परंतु ये सभी आधुनिक कालीन कवि कहलाएँगे। वैसे ही जिन साहित्यकारों का रचना जो है बहुत प्राचीन समय से, जिनके शुरुआत के समय में माना जाता है, संस्कृत साहित्य से जो प्रभावित है और संस्कृत साहित्य में जिनकी रचनाएँ हुई थी, उनकी रचनाओं के माध्यम से उन्हें आदिकालीन कवियों की श्रेणी में रखते हैं। और मध्यकाल जहाँ पर हमारे लिए भक्तिपूर्ण प्रभाव देखने को मिलते हैं और भक्तिपूर्ण प्रभाव के साथ साथ राजा श्री राग दरबारी साहित्य का प्रभाव रीतिकाल में देखने को मिलता है, तो ऐसे कवियों को मध्यकालीन कवि के नाम से पुकारा जाता है। तो क्या मध्य प्रदेश के अंदर इस तरह के साहित्यकारों का प्रभाव था जो आदिकालीन, मध्यकालीन और आधुनिक कालीन हो? तो जी हाँ, हिंदी साहित्य शकत में अगर हम देखें तो पूर्ण रूप से मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश और छत्तीसगढ़ के साहित्यकारों का विशेष योगदान देखने को मिलता है और उन साहित्यकारों के योगदान की वजह से हिंदी साहित्य की जो दोनों विधाएँ थी, गद्य और पद्य, अपने उत्कृष्ट और चरम स्थिति की ओर बढ़ती हुई नजर आने लगी थी और उसी के प्रभाव से नवीन साहित्यकार जो हैं वो प्राचीन और मध्यकालीन और आधुनिक साहित्यकार की रचनाओं को पढ़ने के बाद प्रभावित हुए और वर्तमान समय में तमाम प्रकार के क्षेत्र विशेष साहित्यकारों के द्वारा रचनाएँ जो है वो की जाती हैं। तो यहाँ पर आज की क्लास में हम मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकार व उनकी रचनाओं को पढ़ेंगे। तो मध्य प्रदेश के हम प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाओं को पढ़ेंगे तो ध्यान समझने वाली बात है कि भारत के साहित्य का यदि हम विकास की बात करते हैं तो बहुत प्राचीन और पुराना माना जाता है। इसका जो संगम है कि ये कहाँ से शुरू हुआ और कहाँ किसी से जुड़ गया, यह कभी भी किसी के समझ में नहीं आया कि आदिकाल के बाद में तुरंत भक्ति काल का उद्भव कैसे हुआ और जो आदिकालीन रचनाएँ थी तुरंत भक्ति काल में कैसे परिवर्तित हो गई। ये एक ऐसी सोचने वाली बात है कि साहित्य की जो धारा है वो लगातार बहती जा रही थी। विद्वानों का कहना है कि 1500 ईसा पूर्व से लेकर 600 ईसा पूर्व तक का समय, यानी कि 500 ईसा पूर्व तक का समय वैदिक काल का माना जाता है। इस वैदिक काल में वैदिक साहित्य की रचना हुई थी। यह वैदिक काल जिसे हम वैदिक संस्कृत के नाम से पुकारते हैं, जिसके अनुसार चार प्रकार के वेद और आपके उपनिषद हैं, एक सौ आठ प्रकार के उपनिषद हैं, उनकी रचना जो है वो आपके वैदिक काल में हुई थी। सबसे प्राचीन रूप ऋग्वैदिक काल में संस्कृत का देखने को मिलता है, इसलिए ऋग्वैदिक काल के नाम से पुकारा जाता है। तो 1500 से 600 तक का समय जो था वैदिक काल के अंतर्गत आता था, यानी कि यहाँ पर वैदिक और लौकिक संस्कृत दोनों का मिश्रण देखने को मिलता था। इसके बाद जब इसी समय पाणिनि के द्वारा अष्टाध्यायी की रचना की गई थी, तो ये जो वैदिक संस्कृत की जो रचनाएँ थी, इस वैदिक संस्कृत की रचनाओं में जहाँ वेद और उपनिषदों को लिखा गया था, इसी वैदिक संस्कृत को सरल सहज संस्कृत में लोक मान्य के तौर पर उसे सरल कर दिया गया और इसका प्रमाण पाणिनि के अष्टाध्यायी में देखने को मिलता है, जहाँ लौकिक संस्कृत के प्रयोग से उनका इस्तेमाल किया गया था। जब पाणिनि अष्टाध्यायी की रचना की थी तो इसके द्वारा उन्होंने छंदबद्ध रचनाओं को प्रयोग जो है वो किया था। जब महाभारत का संकलन किया गया तो 100 ईसा पूर्व के समय का उसे माना जाता है। इसी समय कालिदास जैसे महाकवि और उसके बाद में देखा जाए तो उसके भी प्रयोग छठवीं शताब्दी में माने जाते हैं। तो कालिदास के बाद जो भारवी आए, उसके बाद कुमारदास आए, माघ जैसे आपके कवि आए, उनके बाद अगर देखा जाए तो राजा भोज की श्रृंगारिकता मंजरी प्रेम के विभिन्न प्रकार को लिखा गया और मनोरंजक चित्रमय उपन्यास इस समय से धीरे धीरे प्रभाव में आनी शुरू हो गई। हिंदी भाषा को लिखने के लिए देवनागरी का सबसे पहला उल्लेख जो है चंदेल शासकों के अभिलेखों में देखने को मिलता है। चंद बरदाई के द्वारा पृथ्वीराज रासो की जब रचना की गई तो हिंदी भाषा का इसे, जैसे कि आपको पता है, पहला महाकाव्य के नाम से जाना जाता है। हिंदी साहित्य का अधिकतर विकास जो है वो भक्ति आंदोलन से शुरू हुआ। कहते हैं, कहा जाता है जब भक्ति काल में भक्ति आंदोलन की शुरुआत हुई थी तो जितने भी राजाशय में रहने वाले राजाश्रित कवि थे उनका मुख्य उद्देश्य अब देवी देवताओं से संबंधित रचनाओं को रचने का था। इस समय आपके सगुण और निर्गुण के प्रकार की दो प्रकार की धारा प्रवाहित हुई और इसी हिंदी साहित्य का विकास जो है सबसे ज्यादा रूप में देखा जाए तो सबसे ज्यादा साहित्यिक प्रयोग 500 से ज्यादा रचनाएँ भक्ति काल में हुई। स्वर्ग को धरती पर लाकर उतार दिया गया हो, ऐसी भक्तिपूर्ण रचनाओं के माध्यम से भक्ति काल का जन्म हुआ। और कहते हैं कि इसी समय सूफी काव्य जैसे आंदोलन की शुरुआत भी भक्ति काल में देखने को धीरे धीरे यहाँ पर चीजें जो है बदलने लगी। आदि काल के बाद में भक्ति काल के बाद में आदि काल के बाद में भक्ति काल और भक्ति काल के बाद में यदि देखा जाए तो इसी समय लोक भाषाओं में से जो भक्ति काल का समय था तो इस समय लोक भाषाओं में अवधी और ब्रज का विशेष प्रभाव था जो आपकी भक्तिकालीन साहित्य के लिए रची जा रही थी। तो कहा जाता है कि मध्य प्रदेश की जो क्षेत्रीय भाषाएँ थी, मध्य प्रदेश की जो क्षेत्रीय भाषाएँ थी, उस मध्य प्रदेश की क्षेत्रीय भाषाओं में अवधी, ब्रज और मैथिली आदि के द्वारा भी प्रसिद्ध साहित्यिक रचनाओं के ग्रंथों को जन्म दिया गया था। ये अवधी, ब्रज और मैथिली कहा जाए तो जब प्राकृत भाषाओं का जन्म हुआ तो वैदिक और लौकिक संस्कृत से प्राकृत भाषा का जन्म हुआ। प्राकृत का प्रथम स्वरूप कहलाई पाली, स्वयं प्राकृत और तीसरी अपभ्रंश। इसी अपभ्रंश के अंतर्गत पश्चिम की तरफ शौरसेनी, पूर्व की तरफ मागधी, दोनों के बीच में एक विवादित क्षेत्र अर्धमागधी और इसी अर्धमागधी से पूर्वी हिंदी का जन्म हुआ, जिसमें तीन प्रकार की बोली को रखा गया, अवधी, बघेली और छत्तीसगढ़ी को। तो जो शौरसेनी थी जिसमें राजस्थाना थी और आपकी ब्रज भाषा थी, यह मध्यकाल की साहित्य की भाषा बनी और पूर्वी हिंदी में जो अवधी रखा गया उसे साहित्य की भाषा का दर्जा दिया गया। तो कहने का मतलब ये है कि मध्य प्रांत जो संस्कृत का सबसे बड़ा केंद्र स्थल था, मध्यकाल के समय में जो लोक भाषाओं का केंद्र स्थल बनने लगा, इसी लोक भाषाओं में से मध्य प्रदेश की क्षेत्रीय भाषाओं के अंतर्गत अवधी का, ब्रज का और मैथिली, इसमें प्रसिद्ध ग्रंथों की रचना हुई, जिसमें तुलसीदास की अवधी का प्रयोग अगर देखा जाए तो तुलसीदास के द्वारा जो अवधी भाषा में रामचरित मानस, कवितावली, दोहावली, रामलला नचहु, जानकी मंगल और पार्वती मंगल आते हैं, इनमें से सबसे प्रसिद्ध रचना इनकी रामचरित मानस को मानी जाती है। इस रामचरित मानस में जो इन्होंने अवधी का प्रयोग किया था वो संस्कृत के मिश्रण वाली अवधी मानी जाती है। इसके अलावा ब्रज भाषा में कृष्ण के प्रेम संबंधी रचनाओं को रचने के लिए सूरदास जी के द्वारा सूरसागर और साहित्य लहरी की चर्चा जो है वो रचना के माध्यम से की गई थी। आधुनिक कालीन कवियों की श्रेणी में देखा जाए तो भारतेंदु बाबू हरिश्चंद्र को आधुनिक हिंदी साहित्य का जगत का पिता कहा जाता है। उनकी प्रमुख रचनाओं में भारत दुर्दशा हो या अंधेर नगरी हो या हरि हो, ये विशेष माने थे। इनके द्वारा हरिश्चंद्र चंद्रिका नामक पत्रिका का संपादन भी जो है वो किया जाता था। भारत के अंदर देखा जाए तो मध्य प्रदेश का नाम साहित्य के क्षेत्र में सभी अग्रगणी राज्यों में से सबसे पहले नंबर पर मध्य प्रदेश का नाम आता है। इसके अतिरिक्त आपके मध्य प्रदेश के अतिरिक्त अगर देखा जाए तो इलाहाबाद हो गया, आपका उत्तर प्रदेश हो गया, यानी कि पूरा अगर अखंड भारत की यदि बात की जाए तो यहाँ पर आपके साहित्यकारों का प्रभाव, जन्म भले ही उत्तर प्रदेश में हुआ हो परंतु पढ़ाई लिखाई के लिए जब वो मध्य प्रदेश आए तो रच बस गए। ऐसे ही कुछ व्यक्ति हैं जो आपके गुजरात के निवासी थे, छत्तीसगढ़ अंचल में आकर उन्होंने अपनी जीविका चलाया और छत्तीसगढ़ साहित्य में अपनी रचनाओं को अंजाम दिया। वैसे ही छत्तीसगढ़ अंचल के कुछ व्यक्ति थे जो छत्तीसगढ़ अंचल में रहकर उनका योगदान हिंदी साहित्य में देखने को मिलता है। पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी हो या गजानन माधव मुक्तिबोध हो, ये दो ऐसे व्यक्तित्व थे जो आपके राजनंदगांव के निवासी थे और राजनांदगांव के महाविद्यालय में एक प्रोफेसर के पद पर कार्य करते थे और हिंदी साहित्य के लिए उनके द्वारा रचनाओं को अंजाम दिया। माखनलाल चतुर्वेदी, जिनका संबंध जबलपुर से माना जाता है, लेकिन जेल में रहकर उन्होंने, बिलासपुर के जेल में रहकर उन्होंने पुष्प की अभिलाषा लिखी थी। यानी कि भाषा साहित्य के लिए कोई क्षेत्रीयता बंधन नहीं थी। कहने का मतलब हो रहा है कि मध्य प्रदेश का नाम।
साहित्य के क्षेत्र में सबसे अग्रणी राज्य की सूची में आता है और राज्य से संबंधित कुछ ऐसे साहित्यकार हैं जो विशेष उनका जन्म, उनका योगदान मध्य प्रदेश सरकार में देखने को मिलता है। इसमें चाहे वो महाकवि कालिदास हो, तुलसीदास हो, भर्तृहरि, भवभूति, केशवदास, ये आपके आदिकालीन कवियों की श्रेणी में आते हैं। वहीं माखनलाल चतुर्वेदी, सुभद्रा कुमारी चौहान, गजानन माधव मुक्तिबोध, बालकृष्ण शर्मा नवीन, हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, अटल बिहारी वाजपेयी, ये ऐसे हैं जो आधुनिक कालीन कवियों की श्रेणी में आते हैं। और इसी रूप में अगर देखा जाए तो कविवर बिहारी हैं, कविवर केशवदास हैं, ये आपके मध्यकालीन कवियों की श्रेणी में आते हैं। और इस आधार पर हिंदी साहित्य के मध्य प्रदेश के साहित्यकारों के योगदान को हम तीन भाग में बांट सकते हैं, आदिकालीन कवि, मध्यकालीन कवि और एक बांट सकते हैं आधुनिक कालीन कवि। यानी कि मध्य प्रदेश के साहित्यकारों को तीन काल में बांटा जा सकता है। तो मध्य प्रदेश के आदिकालीन या प्राचीन कालीन साहित्यकार, इसके अंतर्गत हम पढ़ने वाले हैं इनको। तो प्राचीन कालीन साहित्यकारों में कौन आते हैं? प्राचीन कालीन साहित्यकार में कालिदास, भर्तृहरि, भवभूति, बाणभट्ट, नागार्जुन, भारवी, मंडन मिश्र, भास्कर भट्ट, कवि बिल्हण, शशिधर, पृथ्वीधर, ये हमारे लिए आते हैं आपके कौन से कवि के श्रेणी में? प्राचीन कालीन साहित्यकार की श्रेणी में मध्य प्रदेश के। इनमें से सबसे ज्यादा प्रचार प्रसार और प्रभाव कालिदास का माना जाता है, जिससे कालिदास को कल कवि कुलगुरु कहा जाता है। इस कालिदास की रचना में अभिज्ञान शाकुंतलम, विक्रम उर्वशीय, मालविकाग्निमित्रम, मेघदूत, ऋतुसंहार, रघुवंशम और कुमार संभवम देखने को मिलता है। भर्तृहरि, इस भर्तृहरि की रचनाओं में श्रृंगार शतक, नीति शतक, वैराग्य शतक, मतलब शतक त्रय इनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। अगले आते हैं हमारे लिए भवभूति। भवभूति में है हमारे लिए हर्षचरित, कादम्बरी, चंडिका शतक, पार्वती परिणय और मुटक ताड़किक। अब इसकी ही विशेष पर चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले आ जाते हैं हम कालिदास को जानने के लिए। हिंदी साहित्य जगत के अंतर्गत यदि हम कालिदास का नाम लेते हैं तो किसी परिचय के मोहताज ये व्यक्ति माने नहीं जाते। कालिदास का जन्म किस काल में हुआ, मूलतः किस स्थान से थे, इसमें बहुत सारे विवाद लोगों के द्वारा देखने को मिलता है। परंतु सभी इतिहासकार कहते हैं कि कालिदास हैं जो चौथी और पांचवी शताब्दी के बीच इनका जन्म हुआ था, सभी मानते हैं, क्योंकि उस समय उज्जैन के जो राजा थे, जो गुप्त शासक थे चंद्रगुप्त, उनके विक्रमादित्य, चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के दरबार में जो नौ रत्न हुआ करते थे, उन्हीं नौ रत्नों में राजकवि के पद पर स्थापित थे हमारे कवि कुलगुरु कालिदास।
मेघदूत की रचना, उनके द्वारा जो जितनी भी रचनाएँ की गई है तो कहा जाता है कि कालिदास की जो रचना करने की जो शैली है, बहुत ही परिष्कृत है, सरल है, भाव के अनुसार है और संस्कृत में अलंकार की शैली का प्रयोग करके कालिदास के द्वारा रचना जो है वो की जाती थी। इसका प्रमाण मिलता है कि जब उन्होंने मेघदूत की रचना की थी तो कालिदास ने मेघदूत की जब रचना की थी तो पता चलता है कि उज्जैन के ये निवासी थे, क्योंकि कुछ विद्वान का कहना है कि ये हमारे लिए उत्तराखंड के और कुछ कहते हैं कि कश्मीर के थे, परंतु इनका संबंध मध्य प्रदेश के उज्जैन से माना जाता है। इसलिए आपके प्राचीन साहित्यकारों में कालिदास को मध्य प्रदेश का प्राचीन कालीन साहित्यकार की श्रेणी में रखता है। इनके द्वारा मैंने पहले ही बताया कि सरल और सहज और अलंकार की प्रधानता वाले संस्कृत में साहित्य की रचना की गई थी, तो इनके संस्कृत साहित्य के सर्वोत्कृष्ट कवि और नाटककारों में कालिदास का श्रेणी जो है वो माना जाता है। कालिदास कवियों में कुल गुरु के नाम से पुकारे जाते हैं, कवि शिरोमणि की उपाधि इन्हें विशेष रूप से प्राप्त है। इनके द्वारा जो रचनाएँ की गई थी उन रचनाओं में सात प्रकार की रचनाओं को प्रमाणिक माना जाता है और बहुत सी रचनाएँ ऐसी थी जिनका प्रकाशन नहीं हुआ था। लेकिन देखने वाली बात है कि इनके द्वारा जो साहित्य रचे गए थे उसमें दो प्रकार के महाकाव्य, दो प्रकार के खंड काव्य और तीन प्रकार के नाटकों की रचना की थी। कुम्हार संभव और रघुवंश सार जो है ये महाकाव्य की श्रेणी में आता है, खंड काव्य की श्रेणी में मेघदूत और ऋतु संहारम आता है और नाटकों की श्रेणी में अभिज्ञान शाकुंतलम और विक्रमा उर्वशी मालविका अग्निमित्रम जो है इसके नाटक की शैली में आता है। इसके अलावा देखा जाए तो ऋतु संहार जो इनका आपका खंड काव्य है, कालिदास की प्रथम रचना में इसे गिना जाता है जो खंड काव्य के रूप में प्रस्तुत है। और कहा जाता है कि इनमें इनके द्वारा जो आपके रचना की रची गई थी, इसमें इनके द्वारा जो रचना रची गई थी आपके कुमार संभव, ये जो कुमार संभव नामक महाकाव्य कालिदास के द्वारा रचा गया था, इसकी खासियत है कि इसके अंतर्गत शिव पार्वती का विवाह, कार्तिकेय का जन्म और तारकासुर के वर्ण वध का बहुत ही विश्लेषित तौर पर वर्णन इनके माध्यम से कथा के रूप में किया गया है। इनकी अन्य रचनाओं की बात की जाए तो इनके द्वारा कुछ ऐसी रचना है जो प्रकाशित नहीं हुई थी। इनकी अन्य रचनाओं में चंडिका दंडक, ज्योतिर्वा ज्योतिर्विद्याभरण, दुर्गा घटकाव्य, नलो नलादेय, नवरत्नमाला, पुरुष बाण, विलास रत्नकोश, मकरंद स्तव, राक्षस काव्य, श्रृंगार तिलक, श्रृंगार रसाष्टक, श्रृंगार रस सार काव्य, सेतु बंधन और लक्ष्मी स्तव है जो इन्हीं के द्वारा रचित रचनाओं में मानी जाती है। इनके द्वारा जितने भी खंडकाव्य, महाकाव्य और जो आपके नाटक लिखे गए उनके।
इतने प्रयोग से इन्हें बहुत ही विशेष रूप से विशेष कृति जो है इनकी रचनाओं में सर्वश्रेष्ठ मानी जाती है। जो आपने देखा कि इनके द्वारा जो रचित रचना थी ऋतु संहार, इसका पहला रचित रचना मानी जाती है। कुमार संभव महाकाव्य में सर्वोत्कृष्ट उल्लेख इनके द्वारा किए गए हैं। इसके बाद यदि हम देखें तो कहा जाता है कि इनके द्वारा रचित रचनाओं में से जो आपके प्रसिद्ध जो सात रचनाएं हैं उनमें से अभिज्ञान शाकुंतलम है जो इनकी अंतिम नाटक मानी जाती है। इनकी सर्व पुरानी सबसे पुरानी रचनाओं में से सबसे श्रेष्ठ कृति अभिज्ञान शाकुंतलम को माना जाता है, जिसके लिए इनकी रचना करने की वजह से इन्हें भारत का शेक्सपियर की उपाधि से भी विभूषित किया। तो कवि कुलगुरु तो हैं, कवि शिरोमणि तो हैं, लेकिन इन्हें शेक्सपियर के नाम से भी पुकारा जाता है। जो इन्होंने अभिज्ञान शाकुंतलम लिखी थी ना, इसके अंतर्गत इन्होंने राजा दुष्यंत और शकुंतला की प्रेम प्रसंग को नाटक के रूप में वर्णित किया है और संस्कृत की पहली रचना थी ऐसी रचना जिसका कि अंग्रेजी भाषा में भी अंग्रेजी साहित्यकारों के द्वारा अनुवाद जो है वो किया गया है। विक्रम उर्वशी, इसके अंतर्गत उर्वशी और पुरूरवा की प्रेम की कथा है। विक्रम उर्वशी में आपकी उर्वशी जो है और पुरूरवा की प्रेम की कथा का उल्लेख है। मालविकाग्नि मित्रम जो इनकी रचना है, ये कालिदास के द्वारा रचित पहले नाटक की श्रेणी में आता है, जिसमें शुंग वंश के राजा अग्निमित्र और उनकी प्रेमिका मालविका के प्रेम का चित्रण देखने को मिलता है। मेघदूत जो इनकी रचना है, इसी मेघदूत का छत्तीसगढ़ के साहित्यकार मुकुटधर पांडे के द्वारा छत्तीसगढ़ी भाषा में अनुवाद किया गया है। तो मेघदूत में उज्जैन और अमरकंटक की सुंदरता को बड़ी ही व्याख्या के साथ में वर्णन किया है। मेघ के माध्यम से संदेश, मेघ को एक दूत बनाकर संदेश भेजने का व्याख्यान मेघदूत में कालिदास के द्वारा जो है वो किया गया है। इसके बाद देखा जाए तो इस मेघदूत में इन्होंने नौ खंड में उसे प्रस्तुत किया है। मेघदूत में नौ खंड है, इसमें से एक खंड का नाम रेवा खंड है। यह रेवा जो नर्मदा नदी का पर्याय है, जिसमें नर्मदा नदी के कई झरने होने के कारण कालिदास ने इसका नाम बंदर कूदनी के नाम से प्रस्तुत किया है। यानी कि मेघदूत को जब उन्होंने लिखा तो नौ खंडों में लिखा है, जिसके एक खंड का नाम रेवा खंड है, जिसमें नर्मदा नदी में कई झरने होने के कारण कालिदास जी से ने इसका नाम बंदर कूदनी जो कर दिया। कुमार संभव कालिदास का पहला महाकाव्य माना जाता है, जिसमें शिव पार्वती विवाह, जैसे कि मैंने बताया, कार्तिकेय का जन्म और तारकासुर वर्णन का जो है धार्मिक कथा का उल्लेख किया गया है। रघुवंश कालिदास का दूसरा महाकाव्य है, जिसका विषय रामायण से लिया गया है। रघुवंशम यानी जहां पर आपके रामचंद्र जी के संपूर्ण।
जीवन में से किसी एक पक्ष का वर्णन है जो आपके इनके द्वारा किया गया है। आधुनिक काल में कालिदास का जो प्रयोग है तो कालिदास की लोकप्रियता बनाने के लिए दक्षिण भारतीय भाषाओं की फ़िल्मों में भी इनका विशेष योगदान देखने को मिलता है। तो कालिदास को लोकप्रिय बनाने के लिए दक्षिण भारतीय भाषाओं की जो फ़िल्में हैं, जो रचना आपकी जो फ़िल्म बनाई जाती है, उनमें इनकी रचनाओं में जो रचित रचनाएँ हैं, उनका विशेष योगदान है जो वहाँ की फ़िल्मों में देखने को मिलता है। यानी कि भाषाओं की फ़िल्मों का भी योगदान है कि आपके कालिदास को लोकप्रिय बनाने का कार्य जो है वो करता है। हिंदी लेखक मोहन राकेश ने, हिंदी जो लेखक हैं जिनके द्वारा एक नाट्य रंगकर्म का प्रयोग किया, तो मोहन राकेश एक नाट्य रंगकर्मी व्यक्तित्व हैं और उनके द्वारा उनके जीवन पर, कालिदास के जीवन पर आषाढ़ का एक दिन नामक एक नाटक का जो रचना की गई थी, जिसे मंच पर अभिनय करके लोगों के द्वारा प्रस्तुत करवाया गया था। और कहने का मतलब कि ये इतने विशेष उत्कृष्ट व्यक्तित्व साहित्यकार थे जिनके सात रचनाएँ, विशेष रचनाएँ जो प्रकाशित तो नहीं हुई, परंतु केवल सात रचनाओं के प्रयोग ने ही इन्हें विशेष तौर पर जो है वो कवि कुल गुरु शिरोमणि, कवि शिरोमणि और शेक्सपियर के नाम से प्रसिद्धि जो है वो दिलवा दी थी। कहा जाता है कि कालिदास एक मूर्ख व्यक्ति थे। बहुत सी किंवदंतियों में, बहुत सी कहानियों में बताया गया कि कालिदास जो थे वो मूर्ख व्यक्ति थे, उनके पास बुद्धि की कमी थी। वो जिस टहनी पर बैठते थे उसी टहनी को आरी से काट लिया करते थे। यानी कि अगर वो उनको लकड़ी काटने के लिए कहा गया है तो जिस टहनी पर बैठे हैं उसी टहनी को काट लिया करते थे, मतलब मूर्खता की एक हद। ऐसा लोगों के द्वारा कहा जाता है कि इनकी पत्नी ने जब इन्हें उलाहना दी थी तो पत्नी के उलाहना से वो इतने ज़्यादा दुखी हुए कि उन्होंने एक तपस्या करनी शुरू की और कहते हैं कि माता सरस्वती का इनको आशीर्वाद मिला। उसके बाद में जब इन्होंने रचनाएँ रची तो उन सात रचनाओं ने ही इन्हें कवियों में कुल गुरु का दर्जा दिला दिया, कवि शिरोमणि की उपाधि दे दी गई और छत्तीस हिंदी साहित्यकार के जगत में इन्हें हिंदी के भारत के शेक्सपियर के नाम से भी उपाधि से विभूषित किया। तो कहने का मतलब कि ये जो कालिदास हैं इनकी विशेष रचनाएँ जो है सात प्रकार की रचनाएँ हैं जिनके बारे में पूरा वर्णन हमने यहाँ पर किया। अब आते हैं महाकवि तुलसीदास। पंद्रह सौ नवासी संवत का समय माना जाता है, यानी कि 1532 ईस्वी के आसपास इनका जन्म राजापुर, जो वर्तमान में चित्रकूट है, वहां जन्म हुआ है ऐसा माना जाता है। इनकी रचनाओं में विशेष तौर पर देखा जाए तो इनकी रचनाओं में दोहावली, कवितावली, गीतावली, रामचरितमानस, रामलला नचहु, संकट मोचन, हनुमान बाहु, पार्वती मंगल, सतसई बरवै रामायण, विनय पत्रिका, वैराग्य संदीपनी, रामाज्ञा प्रश्नावली, जानकी मंगल और कृष्ण गीतावली देखने को मिलती है। तुलसीदास की रचनाओं में से ये जो विनय पत्रिका है, तुलसीदास की रचना में ये जो हमारी विनय पत्रिका है, कहा जाता है कि इसकी रचना इन्होंने पंद्रह के समय में की थी। ब्रज भाषा में इसका प्रयोग करके विनय के पद की रचना इनके द्वारा की और इन्होंने 21 रागों में इसका प्रयोग किया था और उनमें से उन्होंने प्रमुख रूप से शांत रस के प्रयोग करके आध्यात्मिक जीवन को परिलक्षित करते हुए 279 पदों की रचना का प्रयोग इस विनय पत्रिका में किया था। इनकी सबसे प्रसिद्ध रचना मानी जाती है रामचरितमानस। कहा जाता है कि रामचरितमानस इनके द्वारा रचा गया एक महाकाव्य है, जिसे विश्व के सर्वश्रेष्ठ किताबों में से सौवें नंबर की किताब में इसे स्थान जो है वो दिया गया है। इसकी रचना इनके द्वारा 1574 को की गई थी। 1574 को रामचरितमानस की रचना जो है वो तुलसीदास के द्वारा की गई थी। इसके तुलसीदास के रामचरितमानस को कुछ लोगों का कहना यह है कि जहांगीर के काल में बनारस में रहकर इन्होंने दो वर्ष में लगभग सात महीने, दो वर्ष लगभग दो वर्ष सात महीनों में इसको इन्होंने पूरा किया, जिसके अंतर्गत इन्होंने सात कांड का उल्लेख जो है वो किया था। इसी तुलसीदास की रचनाओं में से अगर देखा जाए, दोहावली की रचना 1583 में की गई, दोहावली की रचना पंद्रह में की गई थी, कवितावली की रचना 1612 में की गई थी। इसके अतिरिक्त इनकी रचनाओं में अगर हम कहें तो गीतावली 1571 में इनके द्वारा जो है वो रचा गया था। और इस तरह टाइम पीरियड अगर देखा जाए तो सीक्वेंस में अगर आप जमा सकते हैं तो इनकी रचनाओं में पंद्रह में रामलला नचहु, यानी कि पंद्रह में रामलला नचहु की रचना की। संकट मोचन हनुमान, इसकी रचना अगर देखा जाए और हनुमान बाहुक की रचना देखा जाए तो इसमें हनुमान का उल्लेख और हनुमान का वर्णन देखने को मिलता है। पार्वती मंगल, ये आपके पंद्रह में इनके द्वारा रचित रचनाओं में माना जाता है। इसके बरवै छंद 1612 में, बरवै जो आपके रामायण है तो 1612 में बरमय रामायण की रचना इनके द्वारा की गई थी। विनय पत्रिका जिसकी रचना पंद्रह में की गई थी और संदीपनी आपकी जो रचना है वैराग्य संदीपनी 1612 में, तो 1612 में आपके वैराग्य संदीपनी की रचना भी की गई थी। तो बरवै रामायण, बरवै रामायण की रचना जो है इनके द्वारा 1612 में की गई थी। इसके अतिरिक्त हम देखते हैं कि इनकी संपूर्ण रचनाओं में से जो रामाज्ञा प्रश्नावली है इसका भी इस्तेमाल इनके द्वारा 1612 ईस्वी के अंतर्गत जो है वो किया गया था। इसी में देखें तो जानकी मंगल पंद्रह में, जानकी मंगल पंद्रह में इनके द्वारा रचित रचनाओं में मानी जाती है। कृष्णावली 1571, कृष्णावली गीत है जो 1571 में इनके द्वारा जो है वो रची गई थी। तो कुल मिलाकर कहने का बात क्या हुआ कि आपके भक्ति काल के सबसे बड़े कवि तुलसीदास, कहा जाता है कि तुलसीदास भी है जो पत्नी मोह में बहुत ज़्यादा बड़े डूबे हुए थे। तो 1571 में जब इनके द्वारा कृष्ण गीतावली की रचना की, तो इससे पहले की अगर हम चर्चा करें तो कहा जाता है कि ये जो हमारे तुलसीदास है ये भी पत्नी मोह में विवश थे। एक बार भरी बरसात में पत्नी से मिलने के लिए उसके मायके जा पहुंचे, सांप को रस्सी समझकर उसके भवन में पहुंच गए। चढ़ते हुए उनकी पत्नी ने उन्हें उलाहना दी और उसके बाद से ये सन्यासी हुए और इनके द्वारा अपनी पत्नी के कहे जाने के बाद में बहुत विकृत रूप से इनके द्वारा जो रचनाओं को अंजाम दिया गया, तो कहते हैं कि इन्होंने ऐसी रचनाओं को अंजाम दिया और इनके रचनाओं के माध्यम से भक्तिकालीन कवियों में तुलसीदास का स्थान जो है वो उत्कृष्ट माना। 127 वर्ष तक ये जीवित थे, ऐसा लोगों का मानना है कि 127 वर्ष तक तुलसीदास का जीवन है जो पूर्ण था। यानी कि 1532 में जन्म हुआ और लोगों का कहना है कि लगभग 127 वर्ष तक तुलसीदास है जो जीवित अवस्था में प्राप्त थे। अब आते हैं आगे, अगले साहित्यकार हैं भर्तृहरि। भर्तृहरि की बात की जाए तो भर्तृहरि कौन थे? तो भर्तृहरि भी राजा विक्रमादित्य के उपाधि को प्राप्त करने वाले उज्जैन के जो नरेश यानी राजा चंद्रगुप्त विक्रमादित्य हैं उनके बड़े भाई थे। यानी कि राजा भर्तृ जो आपके थे भर्तृहरि थे वो विक्रमादित्य के बड़े भाई थे। कहा जाता है कि राजा भर्तृहरि का अनुमान लगाया जाता है कि लगभग 550 ईस्वी के समय में इनका जन्म जो है वो हुआ था। इनके पिता का नाम चंद्रसेन था और उनकी पत्नी का नाम पिंगला था। भर्तृहरि मूलतः संस्कृत भाषा के संत कवि के रूप में जाने जाते हैं, जिस रूप में हमारे लिए कालिदास जाने जाते हैं। इनके द्वारा मुक्तक और शतक काव्य के अग्रदूत की श्रेणी भी उपाधि के तौर पर प्राप्त की गई है। मुक्तक काव्य और शतक काव्य लिखने में सर्वश्रेष्ठ कवियों में पहला नाम लिया जाता है हमारे भर्तृहरि का। इनका जो लिखने का जो तरीका था, वह जो भर्तृहरि का पथ था वो वैराग्य का पथ कहलाता है। इसके जो अनुयायी थे, भर्तृहरि का जो अनुकरण करने वाले थे, उन अनुयायियों में पुष्कर से 18 मील दूर साई में वो बसा करते थे। और भर्तृहरि की जो साधना स्थली थी उत्तर प्रदेश का चुनार नामक स्थान को माना जाता है। राजस्थान का सरिस्का क्षेत्र भी उनकी समाधि स्थल मानी जाती है। उज्जैन में जो गढ़काली मंदिर के समीप स्थित भर्तृहरि की गुफाएं हैं, जहां बाबा गोरखनाथ की योग साधना भी स्थली मानी जाती है। यानी कि भर्तृहरि कालिदास से ज्यादा ही विशेष प्रभावी व्यक्ति थे, जिनका अनुसरण करने वाले लोगों का विशेष प्रभाव देखने को मिलता है। इस भर्तृहरि की खासियत थी कि इन्होंने वैराग्य धारण कर लिया और वैराग्य धारण कर लिया और इन्होंने अपना गुरु बाबा गोरखनाथ को बनाया। राजस्थान के अलवर में भर्तृहरि के नाम से एक मंदिर है।
इन्होंने अपने गुरु गोरखनाथ को शिष्य बनकर वैराग्य को धारण कर लिया था, इसलिए लोग भर्तृहरि से इसे बाबा भरथरी के भी नाम से पुकारते हैं। और इन्हीं की पत्नी है पिंगला। तो राजा भरथरी और आपकी उनकी पत्नी पिंगला की प्रेम कथा को छत्तीसगढ़ के अंतर्गत जो है वो लोक गाथाओं के माध्यम से गाया जाता है, जिसे छत्तीसगढ़ के अंदर लोक गाथा में विशेष तौर पर राजा भरथरी और रानी पिंगला के प्रेम के उद्धार के रूप में इसे गाया जाता है और उसे नाम दिया जाता है भरथरी के नाम से। तो सूरजबाई खांडे छत्तीसगढ़ की एक ऐसी लोक गाथाकार थी जिनके द्वारा राजा भरथरी और उनकी पत्नी पिंगला के प्रेम से संबंधित गाथाओं को गाया जाता था, जो छत्तीसगढ़ अंचल के अंदर भरथरी के नाम से पुकारा जाता है। तो कहने का क्या मतलब हुआ, मैं क्या आपको समझा रही हूँ, ध्यान से समझिएगा कि ये जो राजा भरथरी हैं, भर्तृहरि कौन है? जो आपके भर्तृहरि हैं ये विक्रमादित्य के बड़े भाई थे। इनकी पत्नी का नाम पिंगला और पिता का नाम चंद्रसेन था। संस्कृत भाषा के संत कवि माने जाते हैं। इनके द्वारा मुक्तक और शतक काव्य की रचना जो की गई थी, जिसमें सबसे पहले गिने जाते हैं। इन्होंने अपने जीवन में वैराग्य के पथ को धारण किया। इनके जो अनुयायी थे पुष्कर से 18 मील दूर साई में बसा करते थे। इनकी साधना स्थली उत्तर प्रदेश का चुनार नामक स्थान को माना जाता है और राजस्थान की सरिस्का क्षेत्र भी समाधि स्थल इनकी है। उज्जैन के गढ़काली मंदिर के समीप ही भर्तृहरि की गुफाएं हैं, क्योंकि यहाँ पर वो एक साधना जो है वो किया करते थे। बाबा गोरखनाथ के योग साधना की स्थली के तौर पर इसे माना जाता है, क्योंकि ये अपना गुरु जो है भरथरी, आपकी जो भर्तृहरि है, इन्होंने अपना गुरु है जो बनाया था गोरखनाथ को। अलवर के जो राजस्थान के अलवर है वहाँ भर्तृहरि का एक मंदिर है, जो इन्होंने अपने गुरु गोरखनाथ का शिष्य बनकर वैराग्य को जो धारण किया था, तो इसकी वजह से इन्हें बाबा भरथरी के नाम से पुकारा जाता है। और इसी भरथरी यानी कि भर्तृहरि से भरथरी हुए और इसी का गीत है जो छत्तीसगढ़ के अंचल के अंतर्गत लोक गाथा के तौर पर गाया जाता है। इनके द्वारा विशेष तौर पर ध्यान रखिएगा कि त्रय शतक यानी कि शतक लिखा है, श्रृंगार शतक, नीति शतक और वैराग्य शतक इनके द्वारा लिखा गया। दूसरी बात, भर्तृहरि को व्याकरणाचार्य के रूप में भी विशेष पहचान जो है वो दी गई है। इनके द्वारा तीन प्रकार की व्याकरणिक रचनाएं हैं जो प्रसिद्ध मानी जाती है। एक है महाभाष्य टीका, दूसरा है वाक्पदीय और तीसरा है हमारे लिए वाक्य प्रदीप, ठीक है ना, वाक्य पदीय टीका और एक है हमारे लिए वाक्य प्रदीप के नाम से। तो कहने का मतलब इनके द्वारा जो रचित रचनाएं हैं व्याकरण में, उसमें हम देखते हैं तो व्याकरण की रचना में महाभाष्य टीका, कुछ किताबों के अनुसार महाभाष्य टीका के अलावा इसे अलग नाम से भी पुकारा जाता है और इसे महाभाष्य टीका के साथ साथ इसे महाभाष्य दीपिका के भी नाम से पुकारते हैं। और वाक्य पदीय और वाक्य प्रति के साथ में इसके अलावा वाक्य पदीय टीका वृत्ति, शब्द साधु समीक्षा, भागवृत्ति, सुभाषित मीमांसा, सूत्र वृत्ति भाष्य, वेदांत सूत्र वृत्ति भी इनकी रचनाओं की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, और इसके बाद देखा जाए तो इसी में हम कह सकते हैं कि इन्हें व्याकरणिक के भी नाम से पुकारा जाता है और इनकी जो रचनाएं थी उन रचनाओं के बाद में जहां 550 के समय में इनका जन्म माना जाता है तो इनकी मृत्यु है जो छः सौ इक्यावन यानी कि 651 ईस्वी पूर्व उज्जैन में इनकी मृत्यु हुई, ऐसा माना जाता है। तो इनकी मृत्यु कब हुई थी? इनकी मृत्यु है जो आपके, इनका जन्म 550 का समय माना जाता है, मृत्यु जो है वो आपके छः सौ इक्यावन यानी कि छः सौ इक्यावन सिक्स हंड्रेड फिफ्टी वन ईस्वी के समय में इनकी मृत्यु जो है वो मानी जाती है। अब आते हैं हमारे लिए साहित्यकारों में भवभूति। पद्मपुर जन्म हुआ, पद्मपुर वर्तमान समय में देखा जाए तो विदर्भ, महाराष्ट्र के गोंदिया जिले में, जो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की सीमा पर स्थित है। तो कहने का मतलब कि भवभूति, इसका जन्म स्थान पद्मपुर को माना जाता है, जो विदर्भ तौर पर वर्तमान महाराष्ट्र के गोंदिया जिले में है, जो मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र की सीमा पर स्थित है। इनका मूल नाम है जो श्रीकंद के नाम से पुकारा जाता है। कुछ लोगों का कहना है कि इनका जन्म 8वीं शताब्दी ईसा पूर्व में हुआ था और इनके गुरु का नाम दयानिधि परमहंस था। इनके गुरु का नाम जो था वो दयानिधि परमहंस था। दयानिधि परमहंस। ये जो गुरु थे वो किनके गुरु थे? भवभूति के गुरु थे। तो इनके गुरु का नाम है जो दयानिधि परमहंस माना जाता है। इनका सम, जन्म है वो आपके छठवीं आपकी आठवीं शताब्दी से पूर्व माना जाता है। आठवीं शताब्दी ईसा पूर्व के समय इनका जन्म माना जाता है। इनका जो गुरु का नाम है वो दयानिधि परमहंस था। ये दार्शनिकों के बीच में अम्बेक के नाम से प्रसिद्ध थे। जितने भी दार्शनिक थे उन दार्शनिकों के बीच में इसे अम्बेक के नाम से पुकारा जाता था। तो इस भवभूति को दार्शनिकों के बीच में एक उपाधि दी गई थी और उस उपाधि का नाम था अम्बेक, जिसके अंतर्गत गंभीर ज्ञान और बुद्धि का अद्भुत प्रदर्शन और प्रकृति के विचार और अलौकिक पक्षियों से लगाव का प्रभाव इनकी रचनाओं में की शैली में देखने को मिलता है। भवभूति जो थे कन्नौज के राजा यशोवर्मन के दरबारी कवि और नाटककार के रूप में प्रचलित में थे, यानी कि इन्हें दरबारी कवि के साथ साथ नाटककार की उपाधि से भी विभूषित किया गया। इन्होंने अपने काव्य में संस्कृत भाषा का प्रयोग करके गंभीर नाट्य शैली में अपनी रचनाओं को अंजाम दिया। तो मैंने अभी बताया कि इनकी साहित्यिक रचना करने की जो शैली थी उस दार्शनिकों के बीच में इन्हें अम्बेक के नाम से प्रसिद्ध करती, क्योंकि गंभीर रूप से ज्ञान और बुद्धि का अद्भुत प्रदर्शन और प्रकृति के विचार और अलौकिक रूप से पक्षियों से लगाव इनकी कविता में देखने को मिलती है। संस्कृत साहित्य में भवभूति की जो तुलना है वह अंग्रेजी के साहित्यकार मिल्टन से किया जाता है। ध्यान से समझिएगा, अंग्रेजी साहित्यकार की तरह रचना करने की वजह से, विशेष रचना करने की वजह से भारत का शेक्सपियर आपके कालिदास को कहा गया। लेकिन संस्कृत में भवभूति की रचना को पढ़ने के बाद में उसकी तुलना है जो अंग्रेजी के साहित्यकार मिल्टन से किया जाता है। इसे भारतीय मिल्टन की उपाधि से भी विभूषित किया और जो आपके दार्शनिक थे उनके बीच इन्हें अंबेडकर के भी नाम से पुकारा जाता है। इनकी तीन नाटकों के लिए भवभूति को विशेष प्रसिद्ध माना जाता है, जिसमें महावीर चरित्र, मालती माधव और उत्तर रामचरित्र माना जाता है। इनके नाटकों में से सबसे लोकप्रिय मालती माधव को माना जाता है, जिसमें करुण छात्र का उज्जैन दरबार के मंत्री की पुत्री मालती से प्रेम का चित्रण इनके द्वारा उस मा, मा, आपके जो है मालती माधव में किया गया है। महावीर चरित्र जो इनकी रचना है, उस महावीर चरित्र के कुछ परिवर्तन के देखा जाए तो उसमें रामायण पर आधारित माना जाता है महावीर चरित्र में। उत्तर रामचरित्र जो इनकी रचना है, उत्तर रामचरित्र जो आपकी सर्वश्रेष्ठ कृति है, भवभूति की सर्वश्रेष्ठ कृति में उत्तर रामचरित्र को माना जाता है, जिसमें सीता के निष्कासन से इस घटनाक्रम को उल्लेखित किया है। वनवास के बाद अयोध्या के राज सिंहासन पर हान होने से, आसीन होने से समाप्त होती है। यानी उत्तर रामचरित्र जो है वह उत्तर रामचरित्र भवभूति के सर्वश्रेष्ठ कृति, इसमें सीता के और निष्कासन के बाद से इसकी कहानी जो शुरू होती है और वनवास के बाद अयोध्या के राजा का सिंहासन पर आसीन होने के साथ ही उसका समाप्ति होता है। यानी कि पूर्ण रूप से इसमें देखा जाए तो यहाँ पर जो राजकाज वाली बात है, जैसे सीता के वनवास और उसके बाद के उल्लेख उत्तर रामचरित्र में देखने को मिलता है। उत्तर रामचरित्र को संस्कृत का प्रथम दुखांत नाटक माना जाता है। उत्तर रामचरित्र को संस्कृत का पहला दुखांत नाटक माना जाता है, जिसमें सीता के वन में रहते और सीता के वन में किस प्रकार के जो जीवन यापन था उन सभी का उल्लेख उनके द्वारा इसमें किया गया है। तो मालती माधव में करुण छात्र का उज्जैन दरबार के मंत्री की पुत्री मालती से प्रेम का वर्णन है। महावीर चरित्र थोड़ा सा रामायण का प्रभाव है और उत्तर रामचरित्र है जो सीता के वन गमन के बाद फिर से शासन प्राप्त करने वाली घटनाओं को लेकर चलता है। भवभूति के द्वारा जो नाटकों की रचना की गई थी, लोगों का ये कहना है कि इन्होंने यमुना नदी के तट के किनारे कालपी में अपने ऐतिहासिक नाटकों की रचना की थी और इसकी वजह से भवभूति को न केवल आपके संस्कृत का साहित्यकार बल्कि इन्हें आपके नाटककार के रूप में भी प्रसिद्धि प्राप्त करवाता है। अब आते हैं हम बाणभट्ट को जानने के लिए। बाणभट्ट की यदि बात की जाए तो बाणभट्ट जो हैं वो सातवीं शताब्दी के संस्कृत के गद्य लेखक और कवि के नाम से पुकारे जाते हैं। यानी अब तक आपने जो कालिदास पढ़ा, भर्तृहरि पढ़ा, भवभूति पढ़ा और अब जो आपका बाणभट्ट पढ़ रहे हैं, ये प्राचीन साहित्यकार कहलाने के पीछे कारण ये है क्योंकि इनकी सारी रचनाएं हैं जो संस्कृत में रची गई हैं। बाणभट्ट जो थे वो थानेश्वर के वर्धन वंश के शासक हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। कालिदास विक्रमादित्य के दरबारी कवि थे, भवभूति जो है यशोवर्मन के दरबारी कवि थे और इसी प्रकार देखा जाए तो बाणभट्ट है जो हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। महाकवि बाणभट्ट ने गद्य रचना के क्षेत्र में वही स्थान प्राप्त किया है जो कालिदास ने संस्कृत काव्य क्षेत्र में प्राप्त किया है। इनके द्वारा हर्षचरित्र, कादम्बरी, चंडी शतक, पार्वती परिणय और मुकुट तड़ित का प्रयोग जो है वो रचनाओं के माध्यम से किया गया है। कुछ लोगों के द्वारा मुकुट तड़ित को मुकुट ताड़दिक के भी नाम से पुकारा गया है। प्रीतिकूट जो ग्राम था उनमें इसका जन्म हुआ था। हर्षवर्धन के द्वारा इन्हें वश्यवाणी कवि चक्रवर्ती की उपाधि से विभूषित किया गया था। तो ये जो हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे तो इन्हें हर्षवर्धन के द्वारा वश्यवाणी कवि चक्रवर्ती की उपाधि से विभूषित किया गया था। इस बाणभट्ट के लिखने की शैली क्या थी कि पांचाली रीति के साथ साथ निरीक्षण शैली और अत्यंत अलंकारिक शैली का प्रयोग करके इनके द्वारा रचनाओं को रचा जाता था। इनकी साहित्य की विशेषता थी कि लंबे वाक्य के जो शब्द थे, कथा के भीतर कथा और उपकथा के रूप में हुनरमंद कवि के तौर पर और लेखक के तौर पर अपनी रचनाओं को रचते थे। यानी कि लंबे लंबे शब्द, लंबे लंबे कथा के भीतर उपकथा का प्रयोग करके बहुत ही मंजे हुए रूप से अपनी साहित्यिक रचनाओं को अंजाम दिया करते थे। जो हर्षचरित है, ये जो हर्षचरित है, यह बाणभट्ट की सबसे पहली रचना मानी जाती है। हर्षचरित्र जो है बाणभट्ट की सबसे पहली रचना मानी जाती है, जिसके अंतर्गत उन्होंने राजा हर्षवर्धन के जीवन का चरित्र चित्रण का वर्णन जो है वो किया है। प्रकृति चित्रण की बड़ी खूबसूरती के साथ इनके द्वारा वर्णन किया गया है कि प्रकृति चित्रण भी अद्भुत होने के कारण इन्हें साहित्य के वनांचल का केसरी भी कहा जाता है। प्रकृति का चित्रण का खूबसूरत वर्णन होने की वजह से साहित्य के वनांचल का केसरी की उपाधि से भी इन्हें विभूषित किया गया है। दूसरी बात, कादम्बरी इनके द्वारा रचित एक ऐसी रचना है जिसे दुनिया का पहला उपन्यास के नाम से पुकारा जाता है। इसमें एक राजकुमारी का वर्णन किया गया है। बाणभट्ट की अपूर्ण रचना इस कादम्बरी को मानी जाती है, जिसमें उनके पुत्र भूषण भट्ट ने पूरा करने का प्रयास जो है वो किया है। तो कहने का मतलब क्या हुआ, ये जो बाणभट्ट है इनके द्वारा पहला उपन्यास लिखा गया था जिसे कादम्बरी का नाम दिया गया, जो दुनिया का पहला उपन्यास माना जाता है, लेकिन अधूरा रहा। परंतु इनके बेटे जो भूषण हैं उनके द्वारा जो है भूषण भट्ट ने इसे पूरा करने का प्रयास जो है वो किया है। तो बाणभट्ट संस्कृत साहित्य के गद्य लेखक और कवि के नाम से पुकारे जाते हैं। राजा हर्षवर्धन के दरबारी कवि थे। कालिदास को जो स्थान संस्कृत में प्राप्त था, इन्हें गद्य रचना के क्षेत्र में वही स्थान प्राप्त था। इनकी रचना में हर्षचरित्र इनकी पहली रचना मानी जाती है, जिसमें राजा हर्षवर्धन के जीवन का चित्रण है और कादम्बरी दुनिया का पहला उपन्यास था, परंतु अधूरा था, जिसमें राजकुमारी का वर्णन किया था और इनके बेटे भूषण भट्ट ने उसे पूरा करने का प्रयास किया था। अब आते हैं हम छत्तीस आपके हिंद मध्य प्रदेश के मध्यकालीन साहित्यकार। मध्यकालीन साहित्यकार की श्रेणी में वो कवि आएँगे जो दरबारी कवि तो थे ही, साथ ही मध्यकाल के अंतर्गत इनके द्वारा जो रचनाएँ रची गई थी भक्तिपूर्ण रचनाओं से परिपूर्ण थी।
इस समय के रचनाकारों के अनुसार मध्यकाल के समय में भारतवर्ष में भक्तिकालीन साहित्य की रचनाओं का अंजाम देखने को मिलता है। भक्ति काल की धारा बहने की वजह से मध्यकाल को भक्ति काल के भी नाम से पुकारा जाता है। इसलिए मध्यकाल के पूर्व समय को भक्ति काल और उत्तर समय को रीति काल के नाम से पुकारा जाता है। और इसी में हम मध्यकाल के साहित्यकारों में हम देखते हैं कि कौन कौन से साहित्यकार थे। मध्य प्रदेश के मध्यकालीन साहित्यकारों में केशवदास, पद्माकर, भूषण, राजा छत्रसाल साल, दामोदर दास, कुंभन दास, हरिदास, पद्माकर, कृष्ण भट्ट हैं। इन्हीं में से केशव दास सबसे प्रसिद्ध माने जाते हैं, जिनके द्वारा रामचंद्रिका, जहांगीर रस चंद्रिका, वीर सिंह देव, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, विज्ञान गीता, नक्श छंदमाला, रतन बावनी है। इसके अतिरिक्त भूषण की बात की जाए तो शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास और भूषण हजारा। और पद्माकर की यदि बात की जाए तो पद्माकर की रचनाओं में हिम्मत बहादुर विरुदावली, प्रताप सिंह बहादुर विरुदावली, जयसिंह बहादुर विरुदावली, गंगा लहरी, यमुना लहरी, प्रबोध पचासा और राम रसायन इनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। और सबसे पहले हम आ जाते हैं केशव दास को जानने के लिए। पंद्रहवीं शताब्दी में यानी कि 1555 में जिनका जन्म हुआ था वो है हमारे केशवदास। कहा जाता है 1555 से लेकर 1617 तक का समय है जो केशवदास के जीवन काल का समय माना जाता है, यानी कि 1555 में जन्म और 1617 में इनकी मृत्यु हो गई थी। इनका जन्म स्थान ओरछा को माना जाता है। इनका जन्म स्थान जो है वो ओरछा को माना जाता है। टीकमगढ़ यानी कि टीकमगढ़ के ओरछा में केशवदास जी का जन्म जो है वो हुआ था। और इनकी जो भाषा शैली थी, साहित्य की रचना करने की जो शैली थी, बुंदेली मिश्रित ब्रज भाषा का प्रयोग किया करते थे। बुंदेली मिश्रित ब्रज भाषा के प्रयोग किया करते थे और संवाद शैली छंदों की अधिकता और मजबूत कला पक्ष की विशेषता इनकी रचनाओं में देखने को मिलती है। इनके पिता का नाम पंडित काशीराम था, जो ओरछा नरेश मधुकर शाह के प्रिय मित्र माने जाते थे। <clears throat> Keshavdas स्वयं महाराज इंद्र सिंह के दरबारी कवि थे। जो केशवदास थे तो इनके पिता जो ओरछा नरेश के दोस्त तो थे, परंतु केशवदास महाराज इंद्र सिंह के दरबारी कवि थे। साथ ही मंत्री के पद पर और उनके गुरु के पद पर वहां पर उनको दीक्षा जो है वो दिया करते थे, यानी कि उनसे सलाह मशवरा जो है वो लिया जाता था। इन्हें रीतिकाल का पहला आचार्य और महाकवि के नाम से पुकारा जाता है। इनकी भाषा में ब्रज का प्रभाव है। संस्कृत और बुंदेलखंडी की भाषा का विशेष प्रभाव केशवदास की रचनाओं में देखने को मिलती है। अपने काव्य में भाव पक्ष की अपेक्षा इनके द्वारा कला पक्ष को सबसे ज्यादा प्रधानता दी गई है। भाव पक्ष क्या होता है? किसी भी कवि के द्वारा रचित रचनाओं में जो भावपूर्ण बातों को, उपदेशों को, आध्यात्म को या किसी भी प्रकार के पक्ष को जब हमें समझाने का प्रयास करता है अपनी कविताओं के लेख के माध्यम से, तो उसे कवि और लेखक का भाव पक्ष कहा जाता है। उसी भावों को हमारे मन में पहचान दिलाने के लिए, उन्हीं भावों को से हमें अवगत कराने के लिए जिस प्रकार के काव्य की रीति, काव्य की शैली, काव्य के गुण का, शब्द की शक्तियों का और किसी प्रकार के रस अलंकार छंद से परिपूर्णता का हर एक रूप का जब प्रयोग करता है तो वह उसका कला पक्ष कहलाता है। तो केशव दास जी की रचनाओं की खासियत थी कि भाव पक्ष से ज्यादा कला पक्ष को ये प्रधानता देते थे। इनके काव्य में लक्षण ग्रंथ की प्रधानता देखने को मिलती है, मतलब जो बात जैसी है वैसी न कहकर अन्य उक्ति के माध्यम से लाक्षणिक रूप से इनके द्वारा जो बातें समझाने की प्रयास की जाती है, इस लक्षण ग्रंथ की प्रधानता इनकी रचनाओं में देखने को मिलती है। और इनकी रचनाओं में देखा जाए तो इनकी रचना में अभी हम पढ़ चुके हैं रामचंद्रिका, रसिक प्रिया, कवि प्रिया, विज्ञान गीता, रतन बावनी, वीर सिंह देव चरित्र, जहांगीर, जस चंद्रिका, मंजरी, नखशिख, छंदमाला, बारहमासा चंद्रिका। और इसी में अगर देखा जाए तो इनकी रचना जो रामचंद्रिका है, कहा जाता है कि ये जो इनकी रचना है रामचंद्रिका सबसे चर्चित चंद्री रचना मानी जाती है, क्योंकि पत्नी की उलाहना इनको भी मिली, जिस तरह कालिदास को मिली है वो संत कवि आपके कवि का कुलगुरु हो गए, तुलसीदास को मिली और महाकवि हो गए, वैसे ही केशवदास मध्यकाल के ऐसे कवि हैं, कहा जाता है कि पत्नी की उलाहना मिलने पर केवल एक रात में ही इन्होंने रामचंद्रिका नामक रचना को पूरा कर लिया था। इसे छंदों का अजायब घर के नाम से पुकारा जाता है और इसमें जो रसिक प्रिया और कवि प्रिया है, ये दोनों हैं जो मुक्तक काव्य के नाम से इनके द्वारा रची गई है। इनकी रचनाओं में छंदमाला, बारहमासा और चंद्रिका भी इनकी रचना है। इन्हें कठिन काव्य का प्रेत और हृदयहीन कवि के भी नाम से विभूषित किया गया है। तो केशवदास मध्यकाल के ऐसे कवि है जिसे कठिन काव्य का प्रेत और आपके हृदयहीन कवि के भी नाम से पुकारा जाता है। अब इसके बाद आते हैं आपके भूषण। भूषण यानी कि आपके ऐसे व्यक्ति जो कवि भूषण हैं। कवि भूषण की यदि हम बात करें तो इनका विशेष रूप है जो विशेष तौर पर देखने को मिलता है। तो कवि भूषण आचार्य रामचंद्र शुक्ल कहते हैं कि कवि भूषण का जो जन्म है वो 1613 ईस्वी में हुआ है। तिकवा तिकवामपुर गांव कानपुर जिले में इनका जन्म जो है वो राम रामचंद्र शुक्ल के अनुसार माना जाता है। इनकी मृत्यु 1715 में मानी जाती है। इनका वास्तविक नाम है जो घनश्याम के नाम से प्रस्तुत है। तो इनके द्वारा देखा जाए तो इन्हें उपनाम के तौर पर इनके घनश्याम तो है, परंतु इनका जो वास्तविक नाम है वो आपका घनश्याम है। अब आते हैं हम कविवर भूषण। कविवर भूषण की बात की जाए तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार 1613 ईस्वी में इनका जन्म माना जाता है और जन्म स्थान है तिकवामपुर ग्राम कानपुर जिले में। इनकी मृत्यु 1715 मानी जाती है। इस भूषण का वास्तविक नाम है जो घनानंद है, जिन्हें एक अन्य उपनाम से पुकारा जाता था जो था जटाशंकर। लेकिन ये जो भूषण नाम है यह इनके साहित्यिक रचनाओं की वजह से इन्हें उपाधि के तौर पर दिया गया था। तो भूषण जो है वह रीति काल के तीन प्रमुख कवियों में से एक माने जाते हैं। दो कवि जो बिहारी और केशवदास थे, उन्हीं के साथ साथ भूषण हैं जो रीति काल के कवियों की श्रेणी में आते हैं और रीति काल को मध्य का उत्तर काल कहा जाता है। रीति काल के सारे कवि जब श्रृंगार रस में रचना कर रहे थे, वीर रस में प्रमुखता से रचना करने वाले कवियों में भूषण ने अपने आप को सबसे अलग कर दिया। तो इस समय भूषण ने रीति काल की रचनाओं में जो रीति के जो तीन धारा थे, रीतिबद्ध, रीति सिद्ध और रीति मुक्त, उनमें से इस भूषण को रीतिबद्ध कवि के नाम से पुकारा जाता है, क्योंकि इन्होंने अपने आप को वीरता की रस से परिपूर्ण बंधी बंधाई रचनाओं में से बांध कर रखा। तो भूषण दास जो हैं आपके कवि बिहारी और केशव दास के समय के तृतीयकालीन कवियों में तीसरे कवि माने जाते हैं। जब सारे कवि रीतिबद्ध कवि के तौर पर श्रृंगार रस में रचना कर रहे थे तो इन्होंने उनसे हटकर वीर रस को प्रमुखता देते हुए इन्होंने अपनी रचनाओं के माध्यम से उन रचनाकारों में से अपना एक अलग स्थान बनाया। भूषण को मध्यकाल के हिंदी काव्य में वीर रस का सर्वश्रेष्ठ कवि कहलाने का गौरव जो है वो प्रदान किया गया है। और इन्हें जो घनश्याम जो इनका वास्तविक नाम था, जटाशंकर जो उपनाम था और भूषण की उपाधि जो है वो चित्रकूट के राजा हृदय राम के पुत्र रुद्र शाह के द्वारा प्रदान किया गया था। भूषण के द्वारा साहित्यिक रचनाओं की जो भाषा थी वह ब्रज भाषा मानी जाती है। भूषण के द्वारा साहित्यिक रचनाओं की भाषा ब्रज भाषा मानी जाती है। तो राजस्थानी साहित्य को हम डिंगल साहित्य कहते हैं, ब्रज भाषा के साहित्य को पिंगल साहित्य कहा जाता है। तो भूषण की भाषा ब्रज भाषा है। आवश्यकता के अनुसार आवश्यकता के अनुसार इन्होंने प्रचलित शब्दों का भी प्रयोग अपनी साहित्यिक रचनाओं में किया है। मुक्तक शैली में काव्य रचना को भी इन्होंने अंजाम दिया है। इन्होंने भक्ति, सवैया, दोहा, रोला छंद को अपनाकर छंदबद्ध रचनाओं को अंजाम दिया। इनकी प्रमुख रचनाओं में विद्वानों के अनुसार उन्हें छह ग्रंथ लिखे हैं ऐसा माना जाता है, जिसमें से सबसे प्रचलित ग्रंथों में शिवराज भूषण, शिवा बावनी, छत्रसाल दशक, भूषण उल्लास, दूषण उल्लास और भूषण हजारा है जो इनकी प्रसिद्ध रचनाओं में मानी जाती है। और इनके द्वारा जो रचित रचनाएं हैं, भूषण के द्वारा जो रचित रचनाएं हैं उसमें अरबी फारसी मिश्रित भाषा के भाव और व्यंजना शैली का उनके द्वारा प्रयोग जो है वो किया गया है। अब आते हैं पद्माकर। पद्माकर का पूरा नाम है पद्माकर भट्ट। पद्माकर का पूरा नाम है पद्माकर भट्ट के नाम से इन्हें पुकारा जाता है। और इन्हें कहते हैं कि इनका जन्म 1573 ईस्वी में हुआ था और मृत्यु 80 वर्ष की आयु में 1833 में कानपुर में गंगा नदी के तट पर इनकी मृत्यु हुई थी।
इनका जन्म स्थान विश्वनाथ प्रसाद मिश्र के अनुसार सागर में हुआ था और रामचंद्र शुक्ल के अनुसार इनका जन्म बांदा में माना जाता है। इनका वास्तविक नाम है जो प्यारे लाल के नाम से पुकारा जाता है। पद्माकर को रीति काल का अंतिम और सर्वश्रेष्ठ और प्रतिनिधि कवि के तौर पर माना जाता है। पद्माकर के काव्यों में भाव पक्ष के साथ साथ कला पक्ष दोनों का समान विकास जो है देखने को मिलता है। श्रृंगार के संयोग और वियोग, यानी कि श्रृंगार के जो दो पक्ष है, संयोग और वियोग, दोनों पक्षों का बड़ी सरलता से इनके द्वारा चित्रण जो है वो किया गया है। कविताओं के माध्यम से इन्होंने ब्रज भाषा के शुद्ध रूप को साहित्यिक के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू किया। इनकी जो रचना करने की जो शैली थी, इस रचना शैली की शै, की जो शैली थी उसमें चित्रात्मक और स्वाभाविक व सशक्त रूप से इन्होंने बहुत स्पष्ट और मधुर भावपूर्ण से इनको वर्णन किया। पद्माकर को जयपुर के नरेश नरेश महाराजा प्रताप सिंह के कविराज शिरोमणि की उपाधि प्रदान की थी। इस पद्माकर भट्ट को जयपुर के राजा महाराज प्रताप सिंह ने कविराज शिरोमणि की उपाधि प्रदान की थी और जयपुर में रहते हुए इन्होंने अपने लक्षण ग्रंथ पद्माभरण की रचना जयपुर में इनके द्वारा जो है वो किया गया था, जिसको इन्होंने दोहे में रचा हुआ था, मतलब दोहे के द्वारा उन्हें रचा था। इनकी रचना में प्रबोध पचासा आपके राम रसायन थी। जो राम रसायन था, इनके द्वारा जो राम रसायन था, कहा जाता है कि वाल्मीकि कृत जो रामायण थी उसकी भाषा का सरल अनुवाद करके इन्होंने राम रसायन की रचना जो है वो की थी। गंगा लहरी, यमुना लहरी, अलीजा प्रकाश, हिम्मत बहादुर, विरुदावली, प्रताप सिंह विरुदावली, जयसिंह विरुदावली, जगत विनोद, रीति ग्रंथ पद्माभरण, ये आपके जयपुर में इनके द्वारा रचे गए थे। ईश्वर पचीसी, हितोपदेश इनकी रचना माने थे। अलीजा प्रकाश, ये जो इनकी रची रचना है अलीजा प्रकाश, अलीजा प्रकाश है, कोई कहता है अलीजाह प्रकाश है, इसकी रचना इन्होंने ग्वालियर के महाराज दौलत राव सिंधिया के दरबार में इस अलीजा प्रकाश की रचना की थी और जयपुर में इनके द्वारा पद्माभरण की रचना जो है वो की गई थी। अब आते हैं आगे कविवर बिहारी। मध्यकालीन कवियों में कविवर बिहारी, जिनका नाम अगर देखा जाए तो इस कविवर बिहारी को गागर में सागर भरने वाला कवि कहते हैं। दूसरी बात एक चीज़ और बता दूं कि जो आपके पद्माकर भट्ट थे उनकी शैली में ब्रज का शुद्ध साहित्य को मिलता तो है, साथ ही बुंदेली मिश्रण, अलंकार रस का निरूपण, संयुक्त लक्षण शैली का प्रयोग भी उनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। अब आते हैं कविवर बिहारी की रचना के बारे में जाने के लिए। तो कविवर बिहारी की यदि बात की जाए तो कविवर बिहारी अगर देखा जाए तो गागर में सागर भरने वाला कवि कहलाते हैं। इनका जन्म 1603 ईस्वी में हुआ था, ग्वालियर में, मृत्यु सोलह सौ चौसठ ईस्वी हुई थी। इनके पिता का नाम केशव राय था। इनकी एकमात्र रचना बिहारी सतसई को माना जाता है, जो बिहारी सप्तशती के भी नाम से पुकारा जाता है। एक मुक्तक काव्य की रचना है, इसमें 719 प्रकार के दोहे का संकलन है। ये जो इनके बिहारी सतसई है, इसी रचना की वजह से गागर में सागर भरने वाला कवि कहलाए। मतलब कि सतसई में ब्रज भाषा, ब्रज भाषा का प्रयोग इनके द्वारा किया गया है। इनके भाषा शैली की बात की जाए तो भाषा शुद्ध साहित्यिक ब्रज भाषा है। सूरदास की चलती ब्रज भाषा जिसमें फारसी आदि के शब्द भी उपयोग किए गए हैं। बिहारी का शब्द चयन बड़ा ही सुंदर है और सार्थक है। विषय के अनुसार बिहारी की शैली है जो तीन प्रकार की शैली का प्रयोग करते हैं, यानी कि बिहारी अपनी रचनाओं को रचते समय तीन प्रकार की शैली का प्रयोग करते हैं। माधुरता की पूर्णता से प्रभावित व्यंजना प्रधान शैली, प्रसाद गुण से युक्त सरल शैली और चमत्कार पूर्ण शैली, तीन प्रकार की शैली का प्रयोग करके कविवर बिहारी अपनी रचनाओं को रचते हैं। कवि बिहारी की कविता का मुख्य विषय श्रृंगारिकता पर आधारित होती है और श्रृंगार के जो दोनों पक्ष संयोग और वियोग, दोनों ही पक्षों का वर्णन इनके द्वारा किया जाता है। जब वो दोनों पक्षों का वर्णन करते हैं तो इनके प्रकृति चित्रण में बिहारी किसी भी प्रकार से चीजों से पीछे नहीं हटते, मतलब भरपूर प्रयोग इनके द्वारा साहित्यिक रचनाओं में किया जाता है। और इस वजह से कविवर बिहारी को गागर में सागर भरने वाला कवि कहा जाता है, क्योंकि इनकी संपूर्ण जितनी रचनाएं थी उन रचनाओं में केवल एक ही रचना है जो इनकी आपके इसे गागर में सागर भरने वाला कवि की श्रेणी में प्रदान करता है। अब आते हैं हम मध्य प्रदेश के आधुनिक साहित्यकार। आधुनिक साहित्यकार की श्रेणी में वो आएंगे जो स्वतंत्रता संग्राम के समय साहित्यिक जगत में अपना योगदान दे रहे थे। इसी साहित्यकारों में हम देखते हैं कौन साहित्यकार है जो आधुनिककालीन साहित्यकार में आता है। तो आधुनिक कालीन साहित्यकारों में देखा जाए तो माखनलाल चतुर्वेदी, सुभद्रा कुमारी चौहान, बालकृष्ण शर्मा नवीन, द्वारिका प्रसाद, भवानी प्रसाद मिश्र, हरिशंकर परसाई, शरद जोशी, मुल्ला रामोजी, डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन, नंद दुलारे वाजपेयी, बाल कवि बैरागी, दुष्यंत कुमार, श्रीकांत वर्मा, गजानन माधव मुक्तिबोध, श्रीकांत सरल, ये सभी हैं जो आधुनिक कालीन कवि श्रेणी में आते हैं। इन्हीं आधुनिक कालीन कवि को हम देखें तो इस समय समाचार पत्र पत्रिकाओं की शुरुआत होने की वजह से आपके साहित्यकारों को एक खुला मंच प्राप्त हुआ था। सभी साहित्यकारों की रचनाओं को प्रकाशित करके लोगों तक पहुंचा के उन्हें जगत प्रसिद्ध कराने का योगदान पत्रकारिता का भी विशेष देखने को मिलता है। और इन्हीं में से बहुत से पत्रकार ऐसे थे जिन्होंने आपके पत्रकारिता में संपादन का भी काम किया, जैसे कि माखनलाल चतुर्वेदी कह सकते हैं, आपके गजानन माधव मुक्तिबोध कह सकते हैं। ये ऐसे व्यक्तित्व हैं जिनका देखिए गजानन माधव मुक्तिबोध जिसका संबंध छत्तीसगढ़ से भी माना जाता है, माखनलाल चतुर्वेदी जिनका संबंध छत्तीसगढ़ से भी माना जाता है। इसलिए कुछ साहित्यकार ऐसे हैं जो मध्य प्रदेश के अलावा छत्तीसगढ़ में भी अपना पहचान जो है वो बनाते हैं। माखनलाल चतुर्वेदी जिनकी रचनाओं में हिम किरीटनी, हिम तरंगिनी, युग चरण, समर्पण, पांच पांव, अमीर इरादे गरीब इरादे, कृष्ण अर्जुन नाटक, साहित्य देवता माता, समय के पांव और शिवमंगल सुह में हिल्लोल, विंध्य हिमाचल हिमालय, प्रलय सृजन, जीवन के गान, मिट्टी की बारात, विश्वास बढ़ता ही गया, आंखें नहीं भरी, युग का मोल। सुभद्रा कुमारी चौहान, मुकुल त्रिधारा, बिखरे मोती, सीधे साधे चित्र, सभा के खेल, वीरों का कैसा हो बसंत, उन्मादनी, ये इनकी विशेष रचनाओं में देखने को मिलती है। इसके अतिरिक्त इन्हीं साहित्यकारों में देखा जाए तो हमारे लिए साहित्यकारों की श्रेणी में आते हैं आपके शरद जोशी। जीप पर सवार इल्लियां, राह किनारे बैठा, यथासंभव, दूसरी सतह, फिर किसी बहाने, अंधे का हाथी, एक था गधा, मैं और मैं केवल मैं। हरिशंकर परसाई, हास्य व्यंग प्रधान कवि, रानी नागफनी की कहानी, तट की खोज, भूत के पांव पीछे, शिकायत मुझे भी है, विकलांग श्रद्धा का दौर, हंसते हैं रोते हैं, तब की बात और थी, ठिठुरता हुआ गणतंत्र और गजानन माधव मुक्तिबोध, जिनके प्रसिद्ध रचना में चांद का मुंह टेढ़ा है, नए निबंध, भूरी भूरी खाक धूल, एक साहित्यिक की डायरी, नई कविता का आत्मसंघर्ष, नए साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, भारत इतिहास व संस्कृति मानी जाती है। इसके अलावा बालकृष्ण शर्मा नवीन, जो आपके प्रगतिवादी और प्रयोगवादी कवियों में गिने जाते हैं, तो कुमकुम, रश्मि रेखा, अपलक, विलोभा स्तवन, उर्मिला, हम विषपाई जन्म के, क्वासी प्रारंपण स्तवन है। भवानी प्रसाद मिश्र, गीत फरोश, चकित है दुख, अंधेरी कविताएं, गांधी पंचसप्ती, सतपुड़ा के घने जंगल, बनी हुई रस्सी भवानी प्रसाद मिश्र की रचना मानी जाती है। मुल्ला रामोजी, गुलाबी उर्दू, अंगूरा शादी, औरत जात, लाठी और भैंस, मुसाफिर खाना, सुबह की लफालत, दीवाने, मुल्ला रामू जी की जिंदगी, शायरी जेग, महाशीर भोपाल और तारीख इनकी रचना में मानी जाती है। और इनमें से जो सबसे प्रसिद्ध हैं, जिन्होंने अपनी विशेष ख्याति अर्जित करी है, उन साहित्यकारों की चर्चा अब हम यहाँ से करेंगे। तो कहने का मतलब कि आधुनिक काल का समय जहाँ स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए न केवल स्वतंत्रता सेनानी बल्कि साहित्यकारों का विशेष योगदान देखने को मिलता है। इस समय भारतवर्ष में समाचार पत्र पत्रिकाओं की शुरुआत हो जाने की वजह से साहित्यकार होकर भी उनके द्वारा पत्रिकाओं में संपादन के कार्य को निभाया गया था। इसके अतिरिक्त संपादन करने के लिए जो जिम्मेदारी निभाई जा रही थी साहित्यकारों के द्वारा, तो कुछ साहित्यकार की रचनाओं को मंच जो है साहित्यिक जगत के क्षेत्र से आपके पूरे वैश्विक स्तर पर और भारतीय स्तर पर पहचान दिलाने का कार्य जो है समाचार पत्रिकाओं के द्वारा किया जा रहा था। इसी समय आधुनिकता की परिवेश से जितने साहित्यकारों की रचनाएं थी, कुछ ने कविताओं के माध्यम से देशव्यापी रचनाओं को अंजाम दिया, तो कुछ ऐसे थे जिन्होंने अपने लेख के माध्यम से लोगों को जागरूक कराने का प्रयास किया। उन्हीं में से एक ऐसे व्यक्ति हैं जिनका नाम है आपके पंडित माखनलाल चतुर्वेदी। पंडित माखनलाल चतुर्वेदी, जिसका जन्म 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी को यानी कि फोर्थ ऑफ अप्रैल 1889 को हुआ था। कहते हैं कि इनका जो जन्म है वो आपके हुआ था आपके जबलपुर में, यानी कि इनका संबंध जबलपुर से माना जाता। कुछ लोगों का कहना है कि वो वहाँ पर अपना जीविका चलाते थे, कोई कहते हैं कि जबलपुर में रहकर संपादन का काम करते थे, लेकिन इनका संबंध मध्य प्रदेश से ज़रूर माना जाता है। इसलिए मध्य प्रदेश के आधुनिक साहित्यकारों में मुन आपके पंडित माखनलाल चतुर्वेदी का नाम लिया जाता है। तो 4 अप्रैल अठारह सौ नवासी को इनका जन्म हुआ था और इनकी मृत्यु जनवरी महीने के उन्नीस सौ अड़सठ में भोपाल में इनकी मृत्यु हो गई थी। इनका जन्म स्थान जो है बाबई नगर होशंगाबाद को माना जाता है और कुछ लोग कहते हैं कि इनका संबंध जो है वो जबलपुर से था। माने कि जन्म स्थान को लेकर अगर देखा जाए तो वास्तविक तौर पर जन्म इनका होशंगाबाद में हुआ, लेकिन इनकी जीविका जो थी वो जबलपुर में थी और मृत्यु इनकी भोपाल में हुई। मध्य प्रदेश शासन के द्वारा बाबई नगर का नाम जो है बदल कर इनके योगदान की वजह से माखन नगर जो है वो कर दिया गया है।
इनके पिता का नाम नंदलाल चतुर्वेदी था तथा माता का नाम सुंदरी बाई था। इन्हें एक भारतीय आत्मा के नाम से पुकारा जाता। साहित्य के जगत में एक भारतीय आत्मा के नाम से अगर किसी को जाना जाता है तो वह है पंडित माखनलाल चतुर्वेदी। इनको न केवल हम कवि कहते हैं बल्कि लेखक और पत्रकार के तौर पर भी इस माखनलाल चतुर्वेदी ने अपना जीवन जो है वो चलाया। यानी कि इनके जीवन में इनके तीन पक्ष हैं। कभी ये कवि हैं तो इनके द्वारा लेख भी लिखे गए और समाचार पत्रिकाओं के संपादन करने से इन्होंने तीन रूप से मतलब संपादक, लेखक और कवि के तौर पर आपके साहित्य जगत में इन्होंने अपना स्थान बनाया। इनकी विषय वस्तु जो साहित्यिक रचनाओं की थी वो राष्ट्र प्रेम से, राज्य प्रेम से संबंधित कविताओं के माध्यम से थी। इनकी भाषा की शैली में हिंदी के साथ साथ ब्रज भाषा में और तत्सम तद्भव शब्दों के साथ साथ उर्दू उर्दू और अरबी फारसी के शब्दों का बखूबी प्रयोग जो है इनके द्वारा किया जाता था। गद्य शैली और पद्य शैली दोनों का प्रयोग करके माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा रचनाओं को अंजाम दिया जाता था। इनके जीवन पर लोकमान्य तिलक और महात्मा गांधी का आध्यात्मिक अत्यधिक प्रभाव जो है पड़ा था। यानी कि माखनलाल चतुर्वेदी के ऊपर महात्मा गांधी और लोकमान्य तिलक का विशेष जीवन का प्रभाव जो है उन पर पड़ा था। 1913 में जब इनको सरकारी नौकरी मिल गई थी तो 1913 में इन्होंने सरकारी शिक्षक की आपकी जो नौकरी थी तो अपनी शिक्षक की नौकरी को छोड़ दी और पूरी तरह से स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल हो गए थे। और स्वतंत्रता आंदोलन में शामिल होकर न केवल साहित्यिक लेखन किया बल्कि पत्रकारिता, साहित्य लेखन, समाचार पत्र पत्रिकाओं के संपादन का भी काम इनके द्वारा किया गया। गणेश शंकर विद्यार्थी जो कानपुर से प्रताप नामक पत्रिका निकालते थे, जिनके नाम पर पत्रकारिता के क्षेत्र में जो है वो आपका पुरस्कार दिया जाता है, इसी गणेश शंकर विद्यार्थी के कानपुर से प्रताप नामक पत्रिका के समाचार के संपादन किया इनके द्वारा जो है वो किया जाता था। बाद में यह कार्य जो है आपके जो माखनलाल चतुर्वेदी है उनके द्वारा किया गया। कहने का मतलब गणेश शंकर विद्यार्थी जो कानपुर से प्रताप नामक पत्रिका निकाला करते थे, उसी में संपादन की जिम्मेदारी का काम जो है वो बाद में गणेश शंकर विद्यार्थी के बाद माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा किया जाने लगा। इसी माखनलाल चतुर्वेदी को अगर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि 1920 में जो असहयोग आंदोलन गांधी जी ने चलाया था, तो 1920 में गांधी जी के असहयोग आंदोलन जब शुरू किया था तो मध्य भारत प्रांत से पहली बार किसी की गिरफ्तारी हुई थी तो वो थे हमारे आपके माखनलाल चतुर्वेदी, जिन्हें बिलासपुर के जेल में रखा गया था। 1930 के सवज्ञा आंदोलन में भी, सविनय अवज्ञा आंदोलन में भी पहली गिरफ्तारी माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा ही दिया गया था। इनकी भाषा बड़ी सरल और सहज है। हिंदी, उर्दू, फारसी सभी भाषाओं के प्रचलित शब्दों का प्रयोग करके इन्होंने अपनी रचनाओं को अंजाम दिया। सामान्य तौर पर खड़ी बोली जिसकी शुरुआत साहित्यिक रचनाओं के लिए की जा रही थी, उसी को इन्होंने अपने साहित्यिक काव्य का विषय का माध्यम बनाया।
माखनलाल चतुर्वेदी की रचनाओं में राष्ट्रीय पत्रिका एवं संचार विश्वविद्यालय भोपाल में जो है स्थापना 1990 में की। तो माखनलाल चतुर्वेदी राष्ट्रीय पत्रिका और संचार विश्वविद्यालय इनकी याद में भोपाल में 1990 में है जो स्थापित की गई थी। जब 1920 में गांधी के असहयोग आंदोलन में मध्य प्रांत से पहली बार किसी ने गिरफ्तारी की दी थी, वो माखनलाल चतुर्वेदी थे। तो बिलासपुर जेल से इन्होंने पुष्प की अभिलाषा नामक एक कविता को लिखी थी, जो बहुत चर्चित कविताओं में जो है वो विशेष तौर पर अपनी पहचान बनाती है। इसके अलावा इनके काव्य में हिम किरीटनी, हिम तरंगिणी, मरण ज्वर, माता, युगचरण, समर्पण, गूंजे धारा, ध्रुम वलय, वेणीलो नीलो गुंजे धारा, बिजूरी और वनवासी माने थे। इनके द्वारा रचित रचना में निबंध है जो साहित्य देवता, अमीर इरादे गरीब इरादे, नाटक कृष्णाजुर युद्ध, इसी रूप में इन्होंने कभी कहानी का भी अंजाम दिया। कला का अनुवाद, कहास और कहावत, चिंतक की लाचारी, संस्मरण के तौर पर समय के पांव इनकी रचना है। इसके अतिरिक्त कैसा छंद बना देती है, कैसा छंद बना देती बरसाते बौछारों वाली इनकी ही रचनाओं में मानी जाती है। इन्हीं रचनाओं के वजह से इन्हें कुछ विशेष उपलब्धियां जो है वो सम्मानित की गई हैं। विशेष उपलब्धियां इनके द्वारा जो किए गए हैं, उन विशेष उपलब्धियां जो इनसे हमको प्राप्त हुई हैं, यह है कि इनके द्वारा जो आपकी समाचार पत्रिका जो कानपुर से निकाले थी गणेश शंकर विद्यार्थी के द्वारा प्रताप नामक पत्रिका, उस प्रताप पत्रिका के संपादन के करने की जिम्मेदारी जो है वो आपके किसके द्वारा निभाई जाने लगी थी? माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा निभाई जाने लगी थी। मतलब कि प्रताप पत्रिका जो आपके गणेश शंकर विद्यार्थी कानपुर से निकालते थे, संपादन करते थे, उसमें सहायक के तौर पर इनके द्वारा काम किया गया था। लेकिन इसके अतिरिक्त इन्होंने प्रभा नामक एक मासिक पत्रिका निकलती थी, उसका संपादन भी 1913 में इनके द्वारा किया गया। कर्मवीर नामक समाचार पत्रिका का संपादन भी इनके द्वारा किया गया। प्रताप पत्रिका का संपादन का कार्य इन्होंने 1923 में संभाला। मध्य प्रदेश हिंदी साहित्य सम्मेलन रायपुर अधिवेशन के सभापति के तौर पर 1942 में इन्होंने कार्य किया। भारत छोड़ो आंदोलन के सक्रिय कार्यकर्ता के तौर पर 1942 में इनका योगदान देखने को मिलता है। इनकी जो रचनाएं रची गई थी उन्हीं रचनाओं में से हिम किरीटनी के लिए इन्हें देव पुरस्कार 1940 में, हिम तरंगिनी के लिए साहित्य अकादमी का पहला पुरस्कार, साहित्य अकादमी का पहला पुरस्कार है जो उन्नीस सौ चौवन में माखनलाल चतुर्वेदी को दिया गया और इसके बाद उन्नीस में से पद्म भूषण के पुरस्कार से सम्मानित जो है वो किया गया था। अब आते हैं आगे सुभद्रा कुमारी चौहान। सुभद्रा कुमारी चौहान की बात की जाए तो सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म 16 अगस्त 1904 को माना जाता है निहालपुर इलाहाबाद में। मृत्यु 12 फरवरी 1948 को कार दुर्घटना से हो गई, ऐसा लोगों का कहना है। इनका विवाह खंडवा के राजा लक्ष्मण सिंह के साथ में हुआ था। इन पर गांधी जी के असहयोग आंदोलन में भाग लेने वाली प्रथम महिला मानी जाती है, क्योंकि गांधीवादी विचारधारा का इन पर विशेष ज्यादा प्रभाव था।
इनकी एक रचना झांसी की रानी एक ऐसी रचना है जिसके लिए इन्हें शेक्सपियर पुरस्कार से जो है वो नवाजा गया था। इनकी रचना में झांसी की रानी, राखी की चुनौती और विद्या, जलियांवाला बाग में बसंत, गल्प विहार, बचपन, सभा के खेल, सीधे साधे चित्र, बाल साहित्य, वीरों का कैसा हो बसंत, मुकुल काव्य संग्रह, त्रिधरा, बिखरे मोती, उन्मादिनी कहानी इनकी रचनाओं में देखने को मिलती है। इनकी जो एक ऐसी शैली थी जिसमें स्वतंत्रता संग्राम के समय झांसी की रानी लक्ष्मीबाई के जब इनके द्वारा रचना रचा गया था तो स्वतंत्रता संग्राम और गृहस्थ जीवन के अनुभव के बारे में उनके रचनाओं में जो है वो लिखा गया था। इसकी भाषा शैली बहुत सरल थी और सरल पद्धति का इनके द्वारा प्रयोग किया गया था। इनकी भाषा और शैली में भावों के अनुरूप सरलता और प्रभाव देखने को मिलता है। कविता के माध्यम से भारतीय जगत के युवाओं को उत्साहित करने और देश के स्वतंत्रता आंदोलन में भाग लेने के लिए प्रोत्साहित करने वाली रचनाओं को इनके द्वारा अंजाम दिया गया। ये जो इनकी रचना है, जो है इनकी बिखरे मोती और उन्मादिनी, ये ऐसी रचना है जिसमें मध्यम वर्गीय जीवन पर आधारित प्रभाव देखने को मिलता है। इनकी रचना के बाद में देखा जाए तो सुभद्रा कुमारी चौहान की सबसे प्रचलित रचना में झांसी की रानी है, जो इनकी सबसे चर्चित रचनाओं में माना जाता है। वीरों का कैसा हो बसंत, यह भी इनकी बहुत ही खूबसूरत रचना जो है वो मानी जाती है। अब आते हैं अगले साहित्यकार को जानने के लिए। अगले साहित्यकार हैं गजानन माधव मुक्तिबोध। गजानन माधव मुक्तिबोध जिनका जन्म श्योपुर में 13 नवंबर सन 1917 में हुआ और 11 सितंबर 1964 हबीबगंज भोपाल में इनकी मृत्यु हुई। कहा जाता है कि गजानन माधव मुक्तिबोध और पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी छत्तीसगढ़ के राजनांदगांव के दिग्विजय महाविद्यालय में प्रधा आपके प्राध्यापक के तौर पर, यानी कि महाविद्यालय में आपके जो थे वो आपके वहाँ प्रोफेसर के तौर पर कार्य कर रहे थे और हिंदी साहित्य जगत में इनका योगदान विशेष तौर पर देखने को मिलता है। तो चाँद का मुंह टेढ़ा है, कामायनी एक पुनर्विचार, दिनकर की उर्वशी, भूरी भूरी खाक धूल, नए निबंध, ठीक है। इसी प्रकार एक साहित्य की डायरी, एक साहित्य भूरी भूरी खाक धूल, नए निबंध, एक साहित्यिक डायरी, नई कविता का आत्मसंघर्ष, साहित्य का सौंदर्य शास्त्र, चंबल की छाती, काट का सपना, तार सप्तक, सतह से उठता आदमी, ब्रह्म राक्षस का शिष्य, प्रयोगवादी कविता के तौर पर इनका स्थान जो है लेकर चलता है। और इसी में गजानन माधव मुक्तिबोध की खासियत मानी जाती है कि इनकी विषय वस्तु में जीवन की कटु सच्चाइयों को, गरीबी व्यवस्था और विसंगतियों का मार्मिक चित्रण देखने को मिलता है। मध्यम वर्गीय जीवन की मानसिक दशा का द्वंद्व जो उनके अंदर चलते रहता है उसमें इनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। साथ ही भाषा शैली जो हिंदी भाषा में सेट एंड सी के शैली का प्रयोग इन्हीं के द्वारा जो है वो किया गया है। तो गजानन माधव मुक्तिबोध जो आपके आधुनिक कालीन कवियों में, नवीन कवियों के प्रयोगवादी कवियों के क्षेत्र में अपना स्थान जो है बनाते हैं। अब आते हैं बालकृष्ण शर्मा नवीन, जिसे हम कहते हैं आपके जन्म जो हुआ था, तो बालकृष्ण शर्मा नवीन, इनका जन्म मयाना ग्राम शाहजहांपुर में 8 दिसंबर अठारह को हुआ था। इनकी मृत्यु 29 अप्रैल 1960 को दिल्ली में हो गई। इनकी रचनाओं में कुमकुम, रश्मि रेखा, हम विषपाई जन्म के, उर्मिला, परारण पर, क्वासी विनोबा स्तवन, विप्लव गायन और सार के अलन गायन थे और अपलक ये आपकी छायावादी कवि की श्रेणी में इन्हें रखता है। तो आपके जो आपके जो बालकृष्ण शर्मा नवीन थे, कानपुर निर्वाचन क्षेत्र में पहली बार इनके द्वारा संसद के सदस्य के तौर पर भी अपना स्थान जो है वो बनाया गया। तो कानपुर निर्वाचन क्षेत्र से पहली बार लोकसभा संसद के सदस्य रहे और इनका जो योगदान है गांधीवादी विचारधारा के प्रभावित कवि माना जाता है। 1960 में इन्हें पद्म विभूषण से सम्मानित जो है वो किया गया था। इनका योगदान भी हिंदी पत्रिका प्रभा के संपादन में माना जाता है, जिसके संपादन का कार्य जो आपके माखनलाल चतुर्वेदी कर रहे थे, उन्हीं के संपादन के कार्य की थोड़ी ज़िम्मेदारी इनके द्वारा भी निभाई जाती है। जो आपके बालकृष्ण शर्मा नवीन हैं, इनकी रचनाओं में इनकी रचनाओं में खड़ी बोली के साथ साथ ब्रज भाषा, अवधी, बुंदेली, उर्दू आदि भाषाओं के शब्दों का प्रयोग किया जाता है। काव्य में गीतात्मक शैली और संबोधन शैली को इनके द्वारा अपनाया गया है। अब आते हैं अगले साहित्यकार की ओर, भवानी प्रसाद मिश्र। भवानी प्रसाद मिश्र की बात की जाए तो कहा जाता है इनका जन्म 1914 और मृत्यु 1985 में हुई। मतलब 1914 से 1985 के बीच के जीवन काल था भवानी प्रसाद मिश्र का। ग्राम टिकरिया होशंगाबाद में इनका जन्म जो है वो हुआ था। इनके भी जीवन पर गांधी जी के जीवन के संबंधित प्राकृतिक चित्रण और व्यंग्यात्मक प्रभाव देखने को मिलता है। गांधी जी के जीवन का संबंध देखने को मिलता है, प्रकृति का चित्रण और व्यंग्यात्मक रूप में इनके द्वारा रचनाओं को अंजाम दिया जाता है। इनकी रचनाओं में गांधी पंचशती, गीत फरोश, चकित है दुख, अंधेरी कविताएँ, खुशबू के शिलालेख, बुनी हुई रस्सी, व्यक्तिगत परिवर्तन के लिए इन्हें जो है वो 1917 में इन्हें जो है बुनी हुई रस्सी के लिए 1917 में बुनी हुई रस्सी नामक इनकी जो रचना है उसके लिए साहित्य अकादमी का पुरस्कार जो है वो दिया गया था। इनके द्वारा गांधी विचारधारा पर जो गांधी पंचशती लिखी गई थी वो इनके द्वारा लिखा गया महाकाव्य की श्रेणी में आता है। ठीक है, अब आते हैं आगे। तो इस भवानी प्रसाद मिश्र के अगर बाद हम आ रहे हैं तो हरिशंकर परसाई हास्य व्यंग कवियों की श्रेणी में अपने स्थान बना चुके हैं हमारे हरिशंकर परसाई।
जन्म इनका जमानी ग्राम होशंगाबाद में माना जाता है, 22 अगस्त 1924 को हुआ था। कोई कहते हैं कि इनका जन्म है जो हरदा ग्राम में जो है वो हुआ था। इनकी रचनाओं में, अगर इनकी रचनाओं में बात की जाए तो इनके द्वारा कहानी, उपन्यास, स्मरण, लेख संग्रह तमाम प्रकार के प्रयोग जो है वो किए गए हैं। तो इनकी रचनाओं को रचने का विषय वस्तु क्या होता है? सामाजिक मूल्य के गत विसंगतियां इनकी रचनाओं के विषय हैं। इनकी शैली, भाषा का जो प्रयोग इनके द्वारा अलवर सरस रूप में है, जिसमें हिंदी, उर्दू, भारतीय शब्द के साथ में आपके शब्दों की कहावतों का सभी प्रयोग किया गया है। इनकी शैली व्यंग्यात्मक और हंसोड़ शैली, यानी इनकी सभी रचनाएं हास्य व्यंग पर परिपूर्ण मानी जाती है और हरिशंकर परसाई को हिंदी साहित्य का हास्य व्यंगकार के लेखक की श्रेणी में लाकर खड़ा करता है। दूसरी बात देखा जाए तो जितने भी आधुनिक कालीन कवि थे, इन आधुनिक कालीन कवियों के द्वारा नए नए प्रयोग जो है वो किए जा रहे थे और जिस तरह एक युग के रूप में बंधे हुए थे तो कुछ कवियों को छायावादी कवि, कुछ कवि को आपके शुक्लोत्तर कवि और किसी को आपके प्रेमचंद युग के कवि, किसी को जायसी युगीन कवि और इस नाम से भी पुकारा जाता था। लेकिन आधुनिक कालीन कवि में भारतेंदु युगीन कवि, छायावादी युगीन कवि, द्विवेदी युगीन कवि, इस नाम से भी उस युग के नाम के कवियों को पुकारे। तो छायावादी युग के बाद ही नवीन कवियों का जब जन्म हुआ तो प्रगतिवाद, प्रयोगवाद जैसे कवियों का उद्भव, स्वच्छंदतावाद जैसे कवि का उद्भव जो है वो देखने को मिलता है। तो हरिशंकर परसाई की रचनाओं में हंसते हैं रोते हैं, भोला राम का जीव और संस्कृति, कैसे उनके दिन फिरे, ये इनकी कहानी संग्रह की श्रेणी में आते हैं। ठीक है, उपन्यास तट की खोज, रानी नागफनी की कहानी, ज्वाला और जल और संस्मरण तिरछी रेखाएं। इनकी जो रचना है रानी नागफनी की कहानी, कहा जाता है कि रानी नागफनी की कहानी को लेकर रंगमंच पर इसका अभिनय जो है वो इप्टा के द्वारा प्रदर्शित जो है वो किया गया था। संस्मरण में तिरछी रेखाएं, लेख संग्रह इनके द्वारा जो लिखे गए उसमें भूत के पांव पीछे, माटी का है कुम्हार से, अपनी अपनी बीमारी, बेईमानी की परत, प्रेमचंद के फटे जूते और बतब की बात और थी और परसाई रचनावली इनकी लेख संग्रह की श्रेणी में आती है। इनके अलावा निबंध संग्रह में ठिठुरता हुआ गणतंत्र, विकलांग श्रद्धा का दौर और वैष्णव की फिसलन, ये एक निबंध है, इन्होंने वैष्णव की फिसलन लिखी। ये बहुत ही हास्य व्यंग वाली है कि इसमें एक वैष्णव है जो होटल जो है वो खोल लेते हैं सड़क के किनारे। धीरे धीरे होटल मंदी के तौर पर चला आता है कि जितने लोग आते हैं, क्योंकि वो वैष्णव हैं, ब्राह्मण हैं, गद्दी के पास अपने देवता की मूर्ति रखते हैं और एक विशेष कमरा है, वहाँ नॉनवेज नहीं बनना है, दारू मदिरा नहीं पीनी है। और धीरे धीरे इनकी होटल की शुरुआत होती है। धीरे धीरे जो होटल है ये लॉस में जाने लगता है, क्योंकि जो वहाँ लोग होते हैं वो कहते हैं चिकन मिलेगा क्या, तो चूंकि ग्राहक है खाली हाथ नहीं जाना चाहिए, तो भगवान के सामने क्षमा मांग देते हैं, बोलते हैं कि थोड़ी सी मैं चीज़ों को है जो आपके नियम से चलता तो हूँ, पर क्या हो जाएगा अगर मैं प्रत्यक्ष तौर पर नहीं अप्रत्यक्ष तौर पर, क्योंकि भगवान तो होते हैं अतिथि, ऐसा कर कर नॉनवेज जो है वो आपके अंडर अंडर उनको देने लगते हैं। फिर धीरे धीरे वहाँ मदिरा, धीरे धीरे गलत काम, किसी प्रकार के अलग। तो वैष्णव की फिसलन मतलब कि उद्योगपति बनने के चक्कर में किस तरह एक व्यक्ति भग अपनी नैतिक मूल्यों को भूल जाता है, ऐसा हास्य व्यंग के आधार पर बाँध के इनके द्वारा वैष्णव की फिसलन की रचना जो है वो की गई थी। इसके अलावा पुलिस मंत्री का पुतला, नया साल, सदाचार की ताबीज, पगडंडियों का जमाना, दो नाक वाले लोग, एक पागलों का मिशन, क्रांतिकारों की कथा, पवित्रता का दौर, शिकायत मुझे भी है, इसकी रचना इनके द्वारा की गई है। इन्होंने समाचार पत्रिका में भी इनके द्वारा योगदान दिया गया। जबलपुर से जब वसुधा नामक एक मासिक पत्रिका निकलती थी, उसका प्रकाशन इनके द्वारा किया गया। साथ ही प्रहरी नामक पत्रिका के संपादक के तौर पर भी हरिशंकर परसाई का योगदान देखने को मिलता है। इनकी शैली में मुख्य रूप से व्यंग्यात्मक प्रभाव के साथ साथ एक ऐसी है जो हंसोड़ शैली का प्रयोग जो है इनके द्वारा की जाती है। इनके रचना में अगर देखा जाए तो हरिशंकर परसाई की हिंदी के ऐसे पहले रचनाकार है जिसने अपनी सभी विधाओं में से हास्य व्यंग विद्या को अपना विषय बनाया और हास्य व्यंग विद्या को प्रयोग करते हुए अपने आप को हास्य व्यंग कथाकार, कहानीकार और एक साहित्यकार के तौर पर इन्होंने अपना दर्जा दिलाया खुद को और व्यंग को भी साहित्यिक विधा में स्थान देने का प्रयास किया। इनके विकलांग श्रद्धा का जो दौर इनकी रचना है, इसके लिए साहित्य अकादमी के पुरस्कार से पुरस्कृत जो है वो किया गया था। इसके बाद आते हैं मुल्ला रामोजी। मुल्ला रामोजी की बात की जाए तो मुल्ला रामोजी यानी कि जो है आपके व्यंग्यकार और हास्य लेखक हमारे हर आपके जो व्यक्ति हैं जिनका नाम था हरिशंकर परसाई। तो मुल्ला रामोजी की बात की जाए तो 21 मई अठारह सौ छियानवे को भोपाल में इनका जन्म हुआ। इनकी मृत्यु उन्नीस सौ बावन में मानी जाती है। मोहम्मद सिद्दीकी मुल्ला रामोजी का पूरा नाम था। मोहम्मद सिद्दीकी मुल्ला रामोजी इनका पूरा नाम था। तो रामूजी नहीं, कुछ किताबों के अनुसार ये रामोजी है, ठीक है। तो मोहम्मद सिद्दीकी मुल्ला रामोजी, इनकी पहली पुस्तक जो थी गुलाबी उर्दू के नाम से प्रकाशित हुई थी। इस कारण इन्हें गुलाबी उर्दू का जनक के भी नाम से पुकारा जाता है। उर्दू अकादमी में अपने भवन का नाम मुल्ला रामोजी के नाम पर इन्होंने रखकर न केवल मध्य प्रदेश बल्कि संपूर्ण भारत के उर्दू साहित्य को सम्मानित किया है। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि ये जो आपके मुल्ला रामोजी है, इन्होंने पहली पुस्तक रची जिसका नाम गुलाबी उर्दू था और इसके वजह से इन्हें गुलाबी उर्दू के जनक के नाम से पुकारा जाता है। उर्दू अकादमी में अपने भवन का नाम मुल्ला रामोजी के नाम पर रखकर न केवल मध्य प्रदेश को बल्कि संपूर्ण भारत के उर्दू साहित्यकारों को इन्होंने सम्मानित किया है।
यह भी विशेष तौर पर देखा जाए तो व्यंग्यकार की श्रेणी में आते हैं। इनकी गुलाबी उर्दू शैली थी जो इनकी द्वारा की गई खोज थी, जिसमें उन्होंने अपने कुरान शरीफ के उर्दू अनुवाद के तरीकों को उन्होंने अपनाया था। रामू जी शायरी भी किया करते थे। ये जो रामू जी हैं वह शायरी भी किया करते थे और अंग्रेजों के खिलाफ व्यंग्यपूर्ण नज्म भी इनके द्वारा लिखी जाती थी। इनकी रचना में गुलाबी उर्दू, निकलात गुलाबी उर्दू, इख्तखाब गुलाबी उर्दू, लाठी और भैंस, औरत जात, शिफा खाना, गुलाबी शादी, ख्वातीन अंगूरा, जिंदगी, शिफा खाना, मुसाफिर खाना और तारीख इनकी रचनाओं में मानी जाती है। अब आते हैं दूसरे हास्य लेखक जिनका नाम है शरद जोशी। 1931 उज्जैन में इनका जन्म हुआ था। कहते हैं पाँच सितंबर उन्नीस सौ इक्यानवे को मुंबई में इनकी मृत्यु हुई। इन्होंने हरिशंकर परसाई को अपना गुरु माना, क्योंकि उन्हीं के शैली के अनुसार शरद जोशी भी हास्य व्यंग से परिपूर्ण रचनाओं को रचते थे। इनकी भी शैली मुख्य रूप से व्यंगात्मक शैली में मानी जाती है। विषय वस्तु को तौर पर देखा जाए तो सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक पक्ष पर करारा व्यंग करने का प्रयोग जो है शरद जोशी की रचनाओं में माना जाता है। कुछ लोगों का कहना है कि इनका जन्म उन्नीस सौ इक्यानवे हुआ है और कुछ लोग कहते हैं कि इनका जन्म उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था। इनकी शैली में हिंदी के तत्सम और देशज अंग्रेजी के शब्दों का प्रयोग व्यंगात्मक शैली में सीधी सरल होकर मर्म स्पर्शी तौर पर की जाती है। इनकी जो खासियत है, उनकी खासियत के आधार पर मध्य प्रदेश सरकार के सूचना और प्रकाशन विभाग में इनके द्वारा काम किया गया, लेकिन अपने लेखन के कारण सरकारी नौकरी को इन्होंने छोड़ दिया। जैसे आपके माखनलाल चतुर्वेदी थे, शिक्षक के पद पर रहते हुए उन्होंने अपनी नौकरी को छोड़कर देश सेवा में योगदान दिया, वैसे ही ये व्यक्ति थे शरद जोशी, जिन्होंने आपके सूचना प्रकाशन विभाग के काम को छोड़कर लेखन के क्षेत्र में अपना योगदान देना शुरू किया। इनकी रुचियां विशेष तौर पर कहानियों पर आधारित लापतागंज धारावाहिक जो है वो बनाया गया, यानी कि इनकी जो रुचि कहानी, जितनी कहानियां थी उन्हीं कहानियों को लेकर, इनकी जो कहानियों को लेकर एक धारावाहिक है जो लापतागंज बनाया गया है, जो आपके टेलीविजन पर विशेष तौर पर दिखाया जाता था। इन्होंने मुंबई से प्रकाशित एक हिंदी एक्सप्रेस का संपादन जो है वो करने का कार्य किया था। भारत सरकार ने शरद जोशी को पद्मश्री से सम्मानित किया 1990 के समय। मध्य प्रदेश सरकार ने इनकी स्मृति में उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे से शरद जोशी राष्ट्रीय सम्मान की स्थापना की गई है, जो प्रथम शरद जोशी पुरस्कार हरिशंकर परसाई को जो है वो दिया गया है। ठीक है, तो इनके सम्मान में मध्य प्रदेश सरकार ने उन्नीस सौ बयानवे तिरानवे में शरद जोशी राष्ट्रीय सम्मान की स्थापना की और पहला शरद जोशी राष्ट्रीय पुरस्कार है इनके गुरु हरिशंकर परसाई को है जो सम्मानित के तौर पर दिया गया है। इनकी रचनाओं में देखा जाए तो हम देखें तो हास्य व्यंग्य से परिपूर्ण रचनाएं हैं, जिसमें आपने देखी होंगी जीप पर पढ़ी होंगी, जीप पर, पर सवार इल्लियां, फिर किसी बहाने, रहा किनारे बैठा, परिक्रमा तिलिस्म, यथा संभव, दूसरी सतह, हम भ्रष्टन के भ्रष्ट हमारे, नाटकों में एक था गधा अंधों का हाथी। इसके अलावा अथ श्री गणेशाय नमः, बिल्लियों का अर्थशास्त्र, बुद्धिजीवी साहित्य का महाबली, अध्यक्ष महोदय, मेरी श्रेष्ठ रचनाएँ, यथासंभव, यत्र तत्र सर्वत्र, यथा समय, पिछले दिनों मैं और केवल मैं, इनकी विशेष रचना मानी जाती है। इनके द्वारा न केवल साहित्यिक रचनाओं को अंजाम दिया, बल्कि फ़िल्म जगत के लिए भी इन्होंने स्क्रिप्ट राइटिंग जो है वो रची थी। एक बहुत चर्चित फ़िल्म है उत्सव। उसी तरह गोधूली, सांच को आँच नहीं, क्षितिज और छोटी सी बात। इस उत्सव फ़िल्म में रेखा का जो अभिनय है, सुमन आपके जो शेखर सुमन है उनका अभिनय, यहाँ तक कि इस उत्सव फ़िल्म के आधार पर अगर देखा जाए तो जो राजाश्रय में जिस तरह की आपकी कला संस्कृति का प्रभाव था वो यहाँ पर देखने को मिलता है कि किस तरह नगर वधु होती थी और राजाएँ जो राजा जो थे वो किस प्रकार से उनके साथ में सम, जो सम, सम्मेलन जो है वो किसी प्रकार का प्रयोग जो है उनके द्वारा किया जाता था, ये उत्सव में देखने को मिलता है। यानी कि यहाँ पर जो मध्यकाल के समय में जो राजा थे और रीतिकालीन परिवेश का जो परंपरा था तो नगर वधु या उन सब का प्रभाव जो है राजाश्रित कवि और उस समय के राजा के, के, के जो प्रभाव थे उनके जो राजाश्रय थे उनमें किस प्रकार का प्रभाव था वो उत्सव में देखने को मिलता है। छोटी सी बात भी एक बहुत अच्छी मूवी है जिस पर अमोल पालेकर और विद्या सिन्हा का योगदान जो है नायक नायिका के तौर पर देखने को मिलता है। इनके द्वारा जो प्रयोग है दूरदर्शन पर धारावाहिक के लिए भी स्क्रिप्ट राइटिंग बहुत चर्चित कृतियों में देखा जाए तो अपने बचपन के दौर की अगर जाए तो हम विक्रम बेताल, सिंहासन बत्तीसी, इसके बाद उसी अस्सी के दशक में वाह जनाब और ये जो है ज़िंदगी, ये इनके द्वारा दूरदर्शन के लिखे गए नाटकों की श्रेणी में आते हैं। अब आते हैं डॉक्टर शिव मंगल सिंह सुमन। शिव मंगल सिंह सुमन की बात की जाए, शिव मंगल सिंह सुमन इनका जन्म 1915 में उत्तर प्रदेश के उन्नाव ज़िले में हुआ था। इनका निधन 2002 में उज्जैन में होता। इनकी प्रारंभिक शिक्षा रीवा और ग्वालियर में हुई। बाद में उच्च शिक्षा हेतु बनारस हिंदू विश्वविद्यालय गए, जहाँ से डीलिट की उपाधि इनके द्वारा प्राप्त की गई। इनकी रचनाओं में हिल्लोल, मिट्टी की बारात, विश्वास बढ़ता ही गया, प्रलय सीज़न पर आँखें नहीं भरी, विंध्य हिमालय और युगों का मोल, जीवन के गान, वाणी व्यथा इनकी रचनाओं में मानी जाती है। इनमें 1936 में इनका कविता संग्रह हिल्लोल जो है प्रकाशित हुआ था और कहा जाता है कि हिल्लोल जो है इनकी प्रथम रचना मानी जाती है। इनके द्वारा जो रचित रचना हिल्लोल, ये इनकी प्रथम रचना मानी जाती है जो 1936 में इसका प्रकाश होता है। विश्वास बढ़ता ही गया पर आपको देव विश्वास बढ़ता ही गया, इस पर इनको जो है वह देव पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। 1976 में मिट्टी की बारात, कब का बारात, इस काव्य संग्रह के लिए साहित्य अकादमी का पुरस्कार से इसे सम्मानित जो है वो किया गया था। साहित्य में उल्लेखनीय योगदान के लिए डॉक्टर शिवमंगल सिंह सुमन को भारत सरकार के द्वारा 1974 में पद्मश्री और 1999 में पद्म भूषण से सम्मानित जो है वो किया गया था। अब आते हैं अगले साहित्यकार को जानने के लिए। अगले साहित्यकार में आती हैं हमारी मन्नू भंडारी।
मन्नू भंडारी की बात की जाए तो मध्य प्रदेश के मंदसौर ज़िले के भानपुरा ग्राम में इनका जन्म हुआ था। इनका बचपन का नाम महेंद्र कुमारी था, परंतु लेखन के क्षेत्र में अपना नाम बनाने के लिए बहुत सारे नामों में से इन्होंने मन्नू नाम को चुना और मन्नू भंडारी के नाम से प्रसिद्ध हुई। इनकी विशेष रचना है जो आपका बंटी को माना जाता है, महाभोज त्रिशंकु मैं हार गई इनकी रचना है। इस आपका जो बंटी नामक जो रचना है, आपका बंटी नामक जो रचना है, इस आपका बंटी नामक रचना में इन्होंने तलाकशुदा परिवार के सदस्य में एक बच्चों के बाल मनोविज्ञान को लेकर इनके द्वारा रचनाओं को रची गई है। और मन्नू भंडारी की खासियत रही है कि इन्होंने विशेष तौर पर आपके हर एक प्रयोग में से आपकी जो सामाजिक और पारिवारिक परिस्थिति है सभी को इन्होंने अपनी रचनाओं में अंजाम दिया। नंद दुलारे वाजपेयी 4 सितंबर 1906 को जन्म और 11 अगस्त उन्नीस सौ सड़सठ को इनकी मृत्यु हुई। रचनाओं में इनकी रीति और शैली रचनावली आठ खंड में, भुलक्कड़ों का देश नामक व्यंग, राष्ट्रीय साहित्य, पाश्चात्य सौंदर्य शास्त्र का इतिहास, यादें बोल उठी जैसा संस्मरण, रस सिद्धांत नए संदर्भ, हिंदी साहित्य का संक्षिप्त इतिहास और राष्ट्रभाषा की कुछ समस्याएँ, आधुनिक साहित्य का सृजन और समीक्षा, आधुनिक साहित्य, हिंदी साहित्य बीसवीं शताब्दी और 1940 में इनकी यह प्रथम कृति के तौर पर मान्यता और नए प्रश्न नामक इनका प्रयोग जो है साहित्यिक जगत में माना जाता है। अब मध्य प्रदेश के अंतर्गत जहाँ तीन प्रकार के क्षेत्र विशेष में हमने साहित्यकारों को पढ़ा, इस साहित्यकारों में हम प्राचीन कालीन साहित्यकार, मध्यकालीन साहित्यकार और आधुनिक कालीन साहित्यकार मानते हैं। परंतु इस जगत में अगर देखा जाए और जिस प्रकार मध्यकाल के समय में हमारे पास संत कबीर कबीरदास जी थे, वैसे ही देखा जाए तो मध्य प्रदेश के अंतर्गत भी कुछ लोक साहित्यकार थे जिनका विशेष देखने उल्लेख देखने मिलता है। तो मध्य प्रदेश के लोक साहित्यकारों में आते हैं हमारे संत सिंगा जी महोदय। कहा जाता है इनका जन्म 1571 में खजूरी गांव खरगोन में हुआ था। मृत्यु स्थल इनकी नर्मदा के समीप हुई थी, ऐसा माना जाता है। इनका एकमात्र प्रमाणिक ग्रंथ है, संग्रहित है, जो है आपका परचरी। कुछ लोग कहते हैं कि इसका एक ग्रंथ है जिसका नाम है संकलित परचरी। यानी कहने का मतलब क्या हुआ कि इस व्यक्ति जिसका नाम संत सिंगा जी है, तो संत सिंगा जी का एकमात्र प्रमाणिक ग्रंथ है जो संकलित परचरी के नाम से जानी जाती है, जिसका संकलन इनके शिष्य खेमदास के द्वारा जो है वो किया गया था। हरिद्वार पंद्रह तिथि बारहमासी भी इनकी रचनाओं में गिनी जाती है। संत सिंगा जी जो थे वो कबीर के समकालीन कवियों में माने जाते हैं। जिस तरह कबीर संत थे वैसे ही सिंगा जी भी एक संत थे। इनकी जब स्मृति में जब इनकी मृत्यु हो गई तो उसके प्रति वर्ष शरद पूर्णिमा को गांव पिपलिया में उनकी समाधि पर एक मेला जो है वो भरता है या मेला लगता है। सिंगा जी की काव्य भाषा निमाड़ी भाषा में इनके द्वारा लिखी जाती थी। और डॉक्टर श्रीराम परिहार, डॉक्टर श्रीराम परिहार की कहे जन सिंगा पुस्तक में सिंगा जी के 108 ना प्रमाणिक लोकपद संकलित करके अनुवाद सहित जो है लिखा गया। तो श्रीराम परिहार है, इनकी कहे जन सिंगा पुस्तक।
नामक एक पुस्तक है। श्री राम परिहार की कहे जन सिंगा नामक एक पुस्तक है, जिसमें सिंगा जी के द्वारा 108 प्रकार के प्रमाणित लोक पद हैं, इसको संकलित करके अनुवाद सहित इनके द्वारा उसमें उल्लेख किया गया है। मध्य प्रदेश आदिवासी लोक कला परिषद से इसका प्रकाशन जो है वो किया गया था। अब आते हैं आगे, अगले हैं ईसुरी। ईसुरी जैसे ईश्वरी के नाम से भी पुकारा जाता है और मध्य प्रदेश में इनके नाम से साहित्य के जगत में आपके पुरस्कार जो है वो दिए जाते हैं। तो कहा जाता है कि जो आपके छत्तीसगढ़ के एक व्यक्ति थे जिसका नाम था कपिल नाथ कश्यप, जब उन्होंने राम कथा नामक एक महाकाव्य की रचना की थी तो इसे छत्तीसगढ़ का पहला महाकाव्य कहा गया, जिसे मध्य प्रदेश साहित्य परिषद के द्वारा ईश्वरी यानी कि ईश्वरी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। पहला ईश्वरी पुरस्कार जो है वो मध्य प्रदेश का छत्तीसगढ़ की राम कथा की रचना जो कपिलनाथ कश्यप ने लिखी थी उसको दिया गया था। इनका जन्म 1831 मेढकी गांव में हुआ था, जो जी झांसी जिला उत्तर प्रदेश के आसपास। बुंदेलखंड के इन्हें लोकप्रिय कवि के नाम से पुकारा जाता है। इनका पूरा नाम ईश्वर प्रसाद अजड़ी अड़जरिया था। पिता भोलानाथ तिवारी थे। पंडित भोलानाथ तिवारी हैं जो इनके पिता हैं। यह बुंदेलखंड के जयदेव के नाम से प्रसिद्ध हैं। ये जो व्यक्ति हैं जिसका नाम ईसुरी है, बुंदेलखंड के जयदेव के नाम से प्रसिद्ध है। रचनाओं में ईश्वर की फागें, ईश्वरी पुरस्कार, ईश्वरी सतसई और बुंदेली फाग चौघड़िया का आरंभ इनके द्वारा ही किया गया था। तो बुंदेली फाग में चौघड़िया का आरंभ भी इन्हीं के द्वारा जो है वो किया गया था। अब आते हैं जगनिक। जगनिक को हिंदी साहित्य जगत में मध्यकालीन कवियों की श्रेणी में रखा जाता है। तो जो जगनिक हैं इसको मध्यकालीन कवियों की श्रेणी में जो है वो रखा जाता है। लेकिन ईसुरी के बारे में मैं और बता दूं कि ईसुरी के भागों की ईसुरी प्रकाश और ईसुरी सतसई में उनका संकलन जो है किया गया है। बुंदेली और ब्रज भाषा में गायन शैली संयुक्त चौकड़िया चंदों का प्रयोग जो है वह ईसुरी के द्वारा जो है वो किया गया है। इनकी रचनाओं में ईसुरी पुरस्कार और ईसुरी सतसई है जो विशेष तौर पर देखने को मिलती है और उनके बुंदेली के भाग में चौघड़िया का आरंभ करने का श्रेय भी ईसुरी को जाता है। लेकिन जगनिक को मध्यकालीन कवि की श्रेणी में रखा जाता है। इनका जन्म 1230 के समकक्ष माना जाता है। तो जगनिक जो थे कलिंजर के राजा परमाल चंदेल के दरबारी कवि थे और इन्हीं के द्वारा परमाल रासों की रचना जो है वो की गई थी। तो ध्यान से समझेंगे कि मध्यकालीन कवि के तौर पर इनका समय 1230 के समकक्ष माना जाता है। यह जग आपके जगनिक जो है कलिंजर के राजा परमाल चंदेल के दरबारी कवि थे। इनकी भाषा शैली की बात की जाए तो बुंदेली भाषा में उपबोली और बनाफरी का प्रयोग करके इन्होंने गीतात्मक शैली में काव्य की रचना की है। तो वर्तमान समय में इनका एक रचना है आल्हा खंड, यानी कि परमाल रासों को ही आल्हा खंड के नाम से पुकारा जाता है। महोबा के दो प्रसिद्ध वीर आल्हा और उदल की वीर गाथा का विस्तृत वर्णन एक वीरगाथात्मक काव्य के रूप में इनके द्वारा जो है वो लिखा गया था।
आल्हा खंड की भाषा बुंदेली की उपबोली बनाफरी को माना जाता है। तो जो आल्हा खंड है तो आल्हा और उद्दल पर आधारित एक महाकाव्य जो है इनके द्वारा रचा गया था। इसके बाद आते हैं आल्हा खंड में बावन प्रकार के युद्धों का वर्णन किया गया है। आल्हा जो गाने वाले लोग हैं, आल्हा खंड जो इन्होंने देखा तो इन्होंने आल्हा खंड लिखा, जैसे परमाल रासो भी कहा जाता है और कहा जाता है कि इसमें आल्हा उद्दल नाम के वीर गाथा की विस्तृतता का वर्णन किया है वीर गाथात्मक शैली में। इसकी भाषा जो थी वो बुंदेल की उपबोली बनाफरी है, जो बावन युद्धों का वर्णन करती है। आल्हा को गाने वाले लोगों को अल्हैत के नाम से पुकारा जाता है। आल्हा खंड की पांडुलिपि तैयार करने का श्रेय जो है अंग्रेजी एक व्यक्ति चार्ल्स इलियट के पास था, जिन्होंने इसे इंग्लिश में ट्रांसलेट किया था। विंसेंट स्मिथ ने इसे बुंदेलखंडी में इस काव्य का संग्रह जो है उनके द्वारा किया गया था। अब आते हैं घाघ दुबे। घाघ दुबे जिनका जन्म पंद्रह सौ सत्रह सौ तिरपन में कन्नौज में होता, घाघ भट्टरी की कहावतें इनकी विशेष रचना मानी जाती है। कहा जाता है कि इनकी शैली में हिंदी की खड़ी बोली का प्रयोग करते हुए सुक्ति शैली में इनके द्वारा कहावतों की रचना जो है वो की गई है। तो घाघ जो है मूलतः एक लोक कवि के नाम से परिचित व्यक्ति थे, मतलब कि लोक कवि के नाम से इनका जो परिचय जो है प्राप्त है। इनकी जो विषय थी, इनका जो विषय था घाघ भट्टरी की कहावतें, घाघ भट्टरी की कहावतें, इसमें कृषि और मौसम की जानकारी से परिपूर्णता देखने को मिलती है। इनके द्वारा की गई रचनाओं में कृषकों के लिए कृषि मार्गदर्शन का कार्य जो है वो करती है। अपनी कहावतों में इन्होंने यह सिद्ध कर दिया है कि एक महान कृषि पंडित थे और कृषि वैज्ञानिक भी इन्हें विशेष तौर पर उपाधि से विभूषित किया जाता है। मध्य प्रदेश के प्रमुख कवि घाघ मुगल बादशाह अकबर के समकालीन माने जाते हैं। सम्राट अकबर के द्वारा इन्हें चौधरी की उपाधि, सम्राट अकबर के द्वारा इन्हें चौधरी की उपाधि जो है वो प्रदान की गई थी। और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के अनुसार घाघ को कवि न कहकर सुक्तिकार के नाम से पुकारा जाता है। पंडित राम नरेश त्रिपाठी ने घाघ की रचनाओं को मौखिक परंपरा में संगठित करके सबसे पहले सन 1931 में हिंदुस्तानी अकादमी इलाहाबाद से इसकी रचनाओं को प्रकाशित जो है वो किया था। अब देखते हैं कि इसके बाद कौन सा पक्ष है जो आपका आता है। अब यहाँ से शुरू होते हैं हमारे आपके पत्रकार पत्र प्रश्नोत्तरी का एक माध्यम, यानी कि यहाँ से शुरू होती है अब आपकी प्रश्नावली जो एमसीक्यू के माध्यम से सारी चीज़ों को आपको समझाने का प्रयास करेगी कि जितनी भी चीज़ें आपने पढ़ी है उनमें आपने कितनी चीज़ों को समझा है। तो सबसे पहला प्रश्न क्या कहता है, मध्य प्रदेश के प्राचीन काल के प्रमुख साहित्यकार निम्न में से नहीं है, कालिदास, भर्तृहरि, बिल्हण या भूषण। तो इनमें आपके आंसर क्या आएगा, इसमें आएँगे भूषण। भूषण जो है वो मध्यकालीन कवियों की श्रेणी में आते हैं। अगला कह रहा है मध्यकाल के मध्य प्रदेश के मध्यकालीन साहित्यकार निम्न में से कौन है? केशव हैं, कुंभनंदन, कुंभनदास हैं, पद्माकर हैं, सभी है। तो मध्य प्रदेश के जो आपके मध्यकालीन साहित्यकार है इसमें सभी हैं जो मध्य प्रदेश के साहित्यकार की श्रेणी में आते हैं।
अगला प्रश्न पूछता है, मध्य प्रदेश के आधुनिक कवि का, आधुनिक कालीन कवि का नाम पहचाने, भवानी प्रसाद मिश्र, कृष्ण भट्ट, भवभूति या केशवदास। जो भवानी प्रसाद मिश्र है वो आपके आधुनिक काल के कवि हैं और देखा जाए तो बाकी जो हैं वो आपके मध्यकाल और आपके आपके प्राचीन काल के कवि की श्रेणी में आते हैं। तो भवानी प्रसाद मिश्र जो आधुनिक कालीन कवि है। कालिदास का संबंध कहाँ से है? क्या ओरछा से है, होशंगाबाद से है, उज्जैन से है कि प्रयागराज से? कालिदास का संबंध है जो उज्जैन से माना जाता है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न कहता है, कालिदास किसके राजाश्रित कवि थे? कालिदास क्या चंद्रगुप्त के, रुद्रशाह के, विक्रमादित्य के, हर्षवर्धन के? कालिदास जो थे वो विक्रमादित्य के राजाश्रित कवि थे। अगले प्रश्न की ओर आते हैं, कालिदास द्वारा रचित कुमार संभव में किसका वर्णन किया गया है? शिव पार्वती विवाह का, कि कार्तिकेय के जन्म का, कि तारका सुधवर का, कि सभी? तो कुमार संभव में सभी का उल्लेख जो है वो किया गया है। अगले प्रश्न की ओर, भर्तृहरि का पथ क्या कहलाता था? वैराग्य पथ कहलाता था कि निम्बार्क पथ कहलाता था कि वल्लभ पंथ कहलाता था कि कोई नहीं? वह भर्तृहरि का जो पथ है वो वैराग्य पथ के नाम से जाना जाता है। उज्जैन में किसका संबंध नहीं है? कालिदास का, भर्तृहरि का, भवभूति का या शरद जोशी का? तो उज्जैन से किसका संबंध नहीं है? तो उज्जैन से जो है आपके भवभूति का संबंध नहीं है, बाकी सभी का संबंध है जो आपके उज्जैन से माना जाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। जगनिक केशवदास तथा पद्माकर मध्य प्रदेश के किस काल के कवि है? क्या प्राचीन कालिक है कि मध्यकालीन है कि आधुनिक कालीन है कि कोई नहीं? ये आपके मध्यकालीन कवियों की श्रेणी में जो है वो आते हैं। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न क्या कहते हैं, मध्य प्रदेश के लोक साहित्यकार संत कवि हैं सिंगाजी, ईसूरी, जगनिक या सभी? सभी जो है हमारे लिए आपके जो है लोक संत कवि कहलाते हैं। हालांकि जगनिक को मध्यकालीन कवि भी माना जाता है, लेकिन इनका विशेष प्रभाव है जो विशेष तौर पर आपके मध्यकालीन के साथ साथ संत कवि के तौर पर गिना जाता है। अगला प्रश्न क्या कहते हैं, सुभद्रा कुमारी चौहान का जन्म कब और कहाँ हुआ था? तेरह नवंबर 1917 श्योपुर में, कि 16 अगस्त 1904 प्रयागराज में, कि 8 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तासी शाजापुर में, कि 22 अगस्त 1924 होशंगाबाद में। तो सुभद्रा कुमारी चौहान का जो जन्म है वह 16 अगस्त 1904 प्रयागराज में हुआ था। कालिदास को क्या उपाधि मिली थी? कवि कुलगुरु का, पितामह का, शेक्सपियर का और सी दोनों। तो कालिदास को कवि कुलगुरु और शेक्सपियर दोनों का सम्मान से है जो विभूषित किया गया था। अगले प्रश्न की ओर, भर्तृहरि के गुरु का क्या नाम था? विट्ठल दास, गोरखनाथ, सरहप्पा या अल्हण? तो भर्तृहरि के गुरु का नाम था जो गोरखनाथ था। आगे आते हैं, व्याकरणिक उपनाम धारण करने वाले भर्तृहरि की निम्न में से कौन सी रचना नहीं है? श्रृंगार शतक, वेदांत सूत्रवृत्ति, वाकपदीय या त्रिपिटक। त्रिपिटक है जो इनकी रचना में नहीं आता। ये त्रिपिटक संग्रह है जो गौतम बुद्ध के एक उपदेश है जिसे पाली भाषा में लिखा गया है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। अगला प्रश्न क्या पूछता है? अगला प्रश्न पूछता है आपका कि मध्य प्रदेश के सुप्रसिद्ध साहित्यकार जिन्होंने एक भारतीय की आत्मा के नाम से अपनी पहचान बनाई, यानी कि मध्य प्रदेश के सुप्रसिद्ध साहित्यकार जिसे एक भारतीय की आत्मा के नाम से पुकारा जाता है, उसका नाम क्या है? क्या माखनलाल चतुर्वेदी है कि बालकृष्ण शर्मा नवीन है कि भवानी प्रसाद मिश्र है कि गजानन माधव मुक्तिबोध है? तो इनका नाम है आपके माखनलाल चतुर्वेदी। अगला आते हैं हम, किस साहित्यकार का संबंध मध्य प्रदेश से नहीं है? क्या वो प्रभाकर माचवे हैं, क्या वो धर्मवीर भारती है, कि शरद जोशी है, कि हरिशंकर परसाई है? ये ऐसे व्यक्ति हैं जो आपके धर्मवीर भारती हैं जिनका संबंध मध्य प्रदेश से नहीं माना जाता। बाकी सभी का प्रदेश मध्य प्रदेश से, बाकी सभी का संबंध है जो मध्य प्रदेश से माना जाता है। ठीक है, इसके बाद आते हैं हम अगले क्वेश्चन को जानने के लिए। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन कहता है, महाराजा छत्रसाल की प्रशस्ति गाने वाले हिंदी कवि कौन है? कृष्ण कवि हैं कि भिखारी दास है कि चिंतामणि है कि भूषण है? भूषण है जिन्होंने छत्रसाल दशक की रचना की थी, जिसमें महाराजा छत्रसाल की प्रशस्ति को उन्होंने वहां पर जो गायन है जो किया था। अब इसके बाद में आते हैं अगले क्वेश्चन को जानने के। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर एटी, मालती माधव और महावीर चरित्र के रचनाकार कौन है? क्या भर्तृहरि है कि केशवदास है कि भवभूति है कि सिंगा जी है? तो मालती माधव और महावीर चरित्र के रचनाकार हैं जो भवभूति को माना जाता है। जहां आपके एक करुण विद्यार्थी जो आपके बालक है उसका राजमंत्री की बेटी के साथ में प्रेम संबंध जो है वो मालती माधव में, और महावीर चरित्र में राम के जीवन का जो चरित्र है रामायण से संबंधित इसमें देखने को मिलता है। आगे प्रश्न की ओर, अगला प्रश्न कहता है, केशव दास के द्वारा रचित निम्न में से कौन सी रचना नहीं है? रसिक प्रिया, उत्तर रामचरित्र, वीर सिंह देव या विज्ञान गीता। तो केशव दास जी के द्वारा रचित रचनाओं में उत्तर रामचरित्र है जो केशव दास जी के द्वारा रचा नहीं गया है। अगले प्रश्न की ओर, माखनलाल चतुर्वेदी के द्वारा किस रचना हेतु उन्हें साहित्य का पहला अकादमी पुरस्कार जो है वो दिया था? युग चरण है कि हिम किरीटनी है कि हिम तरंगिनी है कि साहित्य देवता है? तो इनका जो रचना है हिम तरंगिनी, उसके लिए इन्हें साहित्य का पहला जो है अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा किस पुस्तक की रचना बिलासपुर जेल से की गई थी? जेल पत्रिका, चिंतक की लाचारी, पुष्प की अभिलाषा या ध्रुव वलय? तो वह रचना थी हमारी पुष्प की अभिलाषा। आगे क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। सुभद्रा कुमारी चौहान द्वारा रचित, सुभद्रा कुमारी चौहान के द्वारा रचित उन्मादिनी और बिखरे मोती का विषय क्या था? भारतीय युवाओं को स्वतंत्रता आंदोलन हेतु प्रेरित करने वाली थी, कि मध्यम वर्गीय जीवन यहाँ पर आधारित थी, कि मानव मनोविज्ञान का चित्रण करने वाली थी, कि राजसी वैभव विलास की परिपूर्णता के अनुभव वाली थी। तो यह रचना जो थी वह मध्यम वर्गीय परिवार के जीवन यापन आधारित रचना मानी जाती है। अगले प्रश्न की ओर, मुक्ति बोध के द्वारा रचित साहित्य नहीं है।
नई कविता का आत्मसंघर्ष, एक साहित्यिक की डायरी, रश्मि रथी और भूरी भूरी खाक धूल। तो गजानन माधव मुक्ति बोध के द्वारा रची गई रचनाओं में रश्मि रथी को माना नहीं जाता है। अगले प्रश्न की ओर, निम्न में से कौन हास्य व व्यंग लेखककार कौन है? निम्न में से हास्य व व्यंग लेखककार कौन है? शरद जोशी हैं कि हरिशंकर परसाई हैं कि मुल्ला रामोजी हैं कि आपके ए और बी दोनों? तो यहाँ पर देखा जाए तो हम कह सकते हैं कि आपके शरद जोशी और हरिशंकर परसाई दोनों हास्य व्यंग लेखक की श्रेणी में आते हैं। भवभूति किसके दरबारी कवि और नाटककार थे? क्या हर्षवर्धन थे कि विक्रमादित्य थे कि यशोवर्मन थे कि वो हमारे लिए इंद्रजीत थे? तो देखा जाए तो ये आपके यशोवर्मन के दरबारी कवि थे। यशोवर्मन के दरबारी कवि होकर इन्होंने नाटककार की उपाधि भी जो है प्राप्त कर ली थी। ठीक है, अगले प्रश्न की ओर, किन निम्न राजाश्रित साहित्यकारों का उनके महाराज के साथ संबंध निरूपित कीजिए। कालिदास, भवभूति, बाणभट्ट और केशवदास एक तरफ साहित्यकारों का नाम दिया है और दूसरी तरफ राजा का नाम, राजा यशोवर्मन, राजा विक्रमादित्य, राजा इंद्रजीत और राजा हर्षवर्धन। तो कालिदास थे राजा विक्रमादित्य के राजाश्रित कवि, भवभूति थे राजा यशोवर्धन के यशोवर्मन के आपके एक राजाश्रित कवि, बाणभट्ट थे राजा हर्षवर्धन के राजाश्रित और केशवदास को मिला था राजाश्रय राजा इंद्रजीत का। यानी कि ऑप्शन नंबर आपका बी कि कालिदास जो हैं वो आपके लिए राजा विक्रमादित्य के राजाश्रित थे, भवभूति यशोवर्मन के, बाणभट्ट राजा हर्षवर्धन के और केशवदास है जो राजा इंद्रजीत के राजाश्रय में रहने वाले कवि थे। अल्लीजाह प्रकाश किसकी रचना है? बाणभट्ट की, पद्माकर भट्ट की, भूषण की या सिंगा जी की? तो जो अलीजाह प्रकाश है यह किसकी रचना है? यह पद्माकर भट्ट की रचना मानी जाती है। रीतिबद्ध कवि भूषण के द्वारा रचित रचना निम्न में से है। दूषण उल्लास है कि ईश्वर पच्चीसी है कि छंदमाला है कि माधव मंजरी। तो कविवर जो आपके भूषण हैं उनके द्वारा रचित रचना में दूषण उल्लास को माना जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर आते हैं। कविवर बिहारी की भाषा शैली कैसी थी? माधुर्यपूर्ण व्यंजना प्रधान थी कि प्रसाद गुण युक्त सरल थी कि चमत्कार पूर्ण सरल शैली थी? यानी कि सभी कविवर बिहारी की भाषा शैली की विशेषताएं थी। अगले आते हैं, बालकृष्ण शर्मा नवीन के संबंध में कौन सा कथन गलत है? कौन सा कथन गलत है? तो कहता है कि ये गांधीवादी विचारधारा से प्रभावित कवि थे जिनका प्रयोग उनकी रचनाओं में देखने को मिलता है। कुमकुम रश्मि रेखा तो इनके द्वारा लिखी गई, परंतु चंबल की छाती इनकी रचनाओं में नहीं आती है। ये छायावाद का वर्णन करने वाले ऐसे कवि थे जो प्रकृति के सौंदर्य से परिपूर्ण रचना को किया करते थे। और यहाँ पर दिया है ऑप्शन ये सभी सही हैं, इनमें से कोई भी गलत नहीं है। तो बालकृष्ण शर्मा नवीन के लिए जो कथन कहा गया है उन कथन में सभी सही है, कोई भी गलत नहीं है। अगले क्वेश्चन की ओर, बुनी हुई रस्सी हेतु साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने वाले साहित्यकार का क्या नाम है? क्या वो हमारे लिए हरिशंकर परसाई हैं? क्या वो हमारे लिए आपके माखनलाल चतुर्वेदी हैं, भवानी प्रसाद मिश्र हैं कि गजानन माधव मुक्तिबोध हैं? तो बुनी हुई रस्सी के लिए जो इनको पुरस्कार दिया गया साहित्य अकादमी का, वो है हमारे भवानी प्रसाद मिश्र। राखी की चुनौती और विदा, राखी की चुनौती और विदा किसकी रचना है? मुक्तिबोध की है कि महादेवी वर्मा है कि सुभद्रा कुमारी चौहान है कि बालकृष्ण शर्मा नवीन है? और यह रचना है जो सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना मानी जाती है। तो आपके रचना में सुभद्रा कुमारी चौहान की रचना में राखी की चुनौती और विदा उनकी रचना मानी जाती है। बाण भट्ट की रचनाओं में से कौन नहीं है? हर्षचरित्र, कादम्बरी, चंडी शतक या रतन बावनी? रतन बावनी जो है वो बाण भट्ट की रचनाओं में नहीं गिनी जाती है। किनका संबंध मध्य प्रदेश से नहीं है? भारतेंदु हरिश्चंद्र, सुमित्रानंदन पंत, तुलसीदास ए और बी दोनों। तो ये जो आपके हरिश्चंद्र हैं और सुमित्रानंदन पंत है, इनका मध्य प्रदेश से किसी प्रकार का कोई संबंध नहीं है। मन्नू भंडारी की सबसे चर्चित कृति निम्न में से कौन है? महाभोज, त्रिशंकु, आपका बंटी, मैं हार गई। आपका बंटी है जो मन्नू भंडारी की सबसे उत्कृष्ट रचनाओं में मानी जाती है। हिंदी साहित्य में सेट एन सी शैली का प्रयोग करने वाले साहित्यकार कौन हैं? बालकृष्ण शर्मा नवीन हैं कि हमारे लिए गजानन माधव मुक्तिबोध हैं कि भवानी प्रसाद मिश्र हैं, आपके लिए हरिशंकर परसाई है। तो ऐसे व्यक्ति जिनका नाम आपके सेट एन सी की शैली का प्रयोग करने वाले हैं वो गजानन माधव मुक्तिबोध है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। गांधी पंचशती खुशबू के शिलालेख किसकी रचना है? भवानी प्रसाद मिश्र है कि शरद जोशी है कि मुक्तिबोध है कि माखनलाल चतुर्वेदी? भवानी प्रसाद मिश्र है जिन पर गांधीवादी विचारधारा का बहुत प्रभाव था और यही रचना उन्होंने गांधी पंचशती में जो है वो विशेष तौर पर प्रस्तुत किया है। हरिशंकर परसाई के द्वारा रचित साहित्य नहीं है। भूत के पांव पीछे, बेईमानी की परंपरत, नानी नागफनी की कहानी और शिफा खाना। शिफा खाना है जो हरिशंकर परसाई की रचना नहीं है, यह मुल्ला रामोजी की रचना जो है वो मानी जाती है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं कि गुलाबी उर्दू, गुलाबी शादी, मिकलात गुलाबी उर्दू यह किनकी रचना है? संत सिंगा जी है कि मुल्ला रामोजी है कि अमीर खुसरो है कि ईसूरी है? यह भी हमारे लिए मुल्ला रामोजी के द्वारा रचित है। जीप पर सवार इल्लियां बिल्लियों का अर्थशास्त्र किसकी रचना है? शरद जोशी है कि हरिशंकर परसाई है कि शिव मंगल सिंह सुमन है कि कोई नहीं? तो ये हमारे लिए हास्य व्यंग लेखक जो आपके शरद जोशी है उनके द्वारा रचा गया है। बुंदेलखंड का जयदेव किन्हें कहा जाता है? बुंदेलखंड का जयदेव किन्हें कहा जाता है? क्या ईसूरी को कहते हैं कि जगनीक को, कि सिंगा जी को, कि भोलाराम तिवारी को? तो बुंदेलखंड के जयदेव के नाम से हमारे साहित्यकारों में से ईसूरी हैं जिन्हें बुंदेलखंड का जयदेव के नाम से पुकारा जाता है।
कृषि व मौसम की जानकारी से परिपूर्ण कहावत किस रचना में है? घाघ भड्डरी की कहावतों में है कि बुंदेली फाग चौघड़िया में है कि परचरी में है कि ईसुरी सतसई में? घाघ भड्डरी की कहावतों में ही हमारे जो है कृषि मौसम की जानकारी की परिपूर्णता जो है वो आपके संत कवि घाघ की रचना में मानी जाती है। अगले प्रश्न की ओर आते हैं। शरद जोशी द्वारा रचित दूरदर्शन के धारावाहिक, शरद जोशी द्वारा रचित दूरदर्शन के धारावाहिक का नाम बताइए। विक्रम बेताल, सिंहासन बत्तीसी, ये जो है ज़िंदगी या सभी सभी का प्रयोग जो है शरद जोशी के द्वारा दूरदर्शन के लिए लिखा गया था। अगला प्रश्न, फ़िल्म उत्सव और छोटी सी बात का लेखन किस साहित्यकार के द्वारा किया गया? हबीब तनवीर की, शरद जोशी की, शंकर शेष की, कोई शंकर आपके जो शरद जोशी है इनके द्वारा फ़िल्म उत्सव जो है और छोटी सी बात इसका जो लेखन है जो किया गया था। और इस तरह हिंदी साहित्य के अंतर्गत अब आपका एक पक्ष है जो आपके हिंदी साहित्य के मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाएँ हैं जो समाप्त होती है। यानी कि हमने क्या क्या पढ़ा, इस चीज़ को थोड़ी सी चर्चा अब करते हैं। तो आज के इस लेक्चर वीडियो के माध्यम से आपने मध्य प्रदेश के प्रमुख साहित्यकार और उनकी रचनाओं को पढ़ा। इन साहित्यकारों को हमने तीन भाग में बांटे, एक तो प्राचीन साहित्यकार, आपके आपके मध्यकालीन साहित्यकार और आधुनिक साहित्यकार। और इनके संपूर्ण जीवन परिचय, उनका योगदान को पढ़ते हुए एमसीक्यू के माध्यम से हमने प्रश्नोत्तरी से उसे बहुत अच्छे से समझने का प्रयास किया है। तो अब तक मेरे साथ जुड़े रहने के लिए मेरे सभी बच्चों को ढेर सारी शुभकामनाएँ, ढेर सारा प्यार। Thank you so much, love you and God bless you to all my बच्चा।